हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल कक्षा गणित में। तो फाइनली आज हम लेके आए हैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज, जिसमें आपको पढ़ना है सारे गिने चुने वो प्रश्न जो board exam के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होंगे। Class 12 का सबसे पहले ये वीडियो होगा, इसमें आपको लेसन नंबर एक मानी sambandh aur falan से संबंधित जो भी प्रश्न हैं उनको हम हल कराएंगे। बल्कि हम ऐसे कह सकते हैं कि यहाँ पर sambandh aur falan दो आपके पार्ट हैं, इसमें से पहला पार्ट हम जो संबंध है उसका हम यहाँ पर आपको डिटेल पूरा करवाएंगे। वो सारे प्रश्न देंगे जो एकदम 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 ऐसे मानो board exam में आने ही वाले हैं। तो बस इसी के अनुसार हम सारे वीडियो आपको देते रहेंगे। जो भी आपके आगे जो भी चैप्टर आता रहेगा उसमें आपको सारे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देंगे, पूरे एक एक करके हल नहीं कराएंगे, बिल्कुल एकदम ऐसे प्रश्न देने वाले हैं जो आपको बहुत ही परीक्षा में मददगार होंगे। ऐसे माने कि आपने अगर उनको कंप्लीट कर लिया तो निश्चित रूप से आपकी विजय हो जाएगी, ऐसे माने आप। ठीक, तो आप पहले चैप्टर को पहले देखेंगे, फिर इसके बाद उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए आगे जाएंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि संबंध क्या है, इसमें यहां पर संबंध कितने प्रकार के होते हैं, ये सारी डिटेल पहले करेंगे, बेसिक थोड़ा पढ़ेंगे और इसके बाद फिर हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को यहां देंगे। तो चलिए स्टार्ट कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ। तो बच्चों सबसे पहले आज आपको पढ़ना है संबंध के बारे में। तो दिमाग में कुछ ऐसा भी आता होगा कि संबंध आखिर है क्या। वैसे तो नॉर्मल सी बात है, आपने संबंध तो बहुत ढेर सारे पढ़े होंगे, या पढ़ने की बात अलग है, आप अपने घर में भी संबंध स्थापित करते हैं। जैसे आप अपने मम्मी से मम्मी कहते हैं तो आपका मम्मी और आपका संबंध क्या हो गया, पिता और माता और पुत्र का संबंध हो गया। आपके पिताजी से आपका क्या संबंध हो गया, पुत्र और पिता का संबंध हो गया। इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारा और आपका क्या संबंध है, गुरु शिष्य का संबंध है। सीधी सीधी सी बात है। लेकिन वास्तव में ये तो आपके दैनिक जो एग्जाम्पल हैं वो एग्जाम्पल हैं। अगर हम बात करें गणित की भाषा की, तो गणित में भी कुछ रिलेशन होते हैं, इसी प्रकार से संख्याओं में आपस में रिलेशन होते हैं। तो उनमें जो रिलेशन होते हैं वो कितने प्रकार के रिलेशन होते हैं, ये सारी बातें आज आपको यहां पर पहले पढ़नी है। थोड़ी सी बेसिक हमने बताया कि बेसिक भैया जरूर पढ़नी है, ठीक है। और फिर इसके बाद में सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे एकदम बढ़िया मजेदार तरीके से, किसी को कोई समस्या नहीं आएगी। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है class 11th में जो आपने पढ़ा है क्रमिक युग्म। क्रमिक युग्म होता क्या है, जैसे हम ये माने कि एक हमारे पास कोई समुच्चय है, इसमें केवल और केवल दो अवयव हैं। कितने अवयव हैं? दो। यहां पर अगर हम पहले स्थान को एकदम फिक्स कर दें, यहां से इसको हिलना ना दें, एकदम अपनी जगह पे फिट कर दें, और दूसरा वाला जो एलिमेंट है उसको भी अपनी जगह पे फिक्स कर दें, इसको भी ना हिलने दें, मतलब इधर का उधर, उधर का इधर ना हो। तो यहां पर यह समुच्चय आपका ए कोमा बी बन जाएगा और इसको हम यहां पर मंझला कोष्टक खत्म करके छोटा कोष्टक लगा दें, ठीक। तो ये हमारा क्रमिक युग्म कहलाएगा। क्या कहलाएगा? क्रमिक युग्म। एक बार फिर से बताएं, जैसे हमारा कोई दो अवयवों का समुच्चय ए कोमा बी, इसमें एलिमेंट है ए कोमा बी, और इस ए पहले वाले एलिमेंट को अपनी जगह पे बिल्कुल एकदम स्थिर कर दिया जाए और दूसरे वाले एलिमेंट को भी अपनी जगह पे अगर स्थिर कर दिया जाए तो हम कह सकते हैं कि ये समुच्चय हमारा ए कोमा बी बन जाएगा और ए कोमा बी हमारा ये समुच्चय क्रमिक युग्म कहलाएगा। क्रमिक युग्म ऑर्डर पेयर इसको कहेंगे। मतलब सीधी सीधी सी बात है कि यहां से क्रम बदलना नहीं है। अगर आपने कहीं क्रम बदल दिया तो आपको ये बिल्कुल अलग स्थिति बनेगी। आपको याद रखना है कि A comma B does not equal to B comma A. जैसे हम दैनिक के हिसाब से बात बताएं कि भैया एक हमारा ये बड़ा भाई है, एक हमारा ये छोटा भाई है, एक बड़ा भाई है, एक छोटा भाई है, इनको दोनों को पेयर कर दें इस तरीके से, ठीक। तो देखो ध्यान दें, ये बड़ा भाई है और ये छोटा भाई है। अगर हम इसका ऑर्डर बदल दें तो यहां पर ये एक छोटा हो जाएगा, देखो एक ये बड़ा हो जाएगा। बताओ भैया एक जैसा कैसे लग रहा है? नहीं है ना, ये अलग है, ये अलग है। अगर ऑर्डर बदल दिया है तो भैया ही भैया, लेकिन ऑर्डर बदल दिया तो ये बड़े छोटे हो जाएंगे, मतलब कुल मिला के ये अलग अलग हो जाएंगे, वही ऑर्डर में नहीं रहेंगे, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है कि A comma B does not equal to B comma A, ठीक। इसके बाद में अब हम बात करते हैं आपसे, जो आपने क्रमिक युग्म की बात करी और क्रमिक युग्म के बाद आपको पढ़ना होता है कार्तीय गुणनफल। कार्तीय गुणन, देखिए कार्तीय गुणन क्या होता है, कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है, उसके बारे में थोड़ा ध्यान दें। बिल्कुल एकदम आसान तरीका से केवल और उदाहरण से हम बताएंगे, ज्यादा कुछ नहीं करेंगे। जैसे मान लेते हैं कि एक हमारे पास ए कोई समुच्चय है, उसके अवयव हैं एक कॉमा दो कॉमा तीन मान लें, और एक कोई समुच्चय है बी, इसके अवयव हम मान लेते हैं ए कॉमा बी, या इसी के आगे बढ़ा दें चार कॉमा पांच कॉमा छह लिख दें इस तरीके से। और इनका अगर हम कार्तीय गुणन लिखें तो कार्तीय गुणन को ए क्रॉस बी से लिखते हैं। आपने कक्षा ग्यारह में बहुत अच्छे से पढ़ा है, सब तो बिल्कुल एकदम याद होगा आपको। तो ए क्रॉस बी बराबर हम इस प्रकार लिखते हैं एक कॉमा दो कॉमा तीन, इसमें क्रॉस लगा दें और आगे लिख दें चार कॉमा पांच कॉमा छह इस तरीके से, ठीक है। और इसका हम अगर क्रमिक युग्म में पहले बनाएं और ये क्रमिक युग्म जो तैयार होगा वही वास्तव में क्या हो जाएगा, कार्तीय गुणन हो जाएगा। यहां पर देखो एक कॉमा चार, एक को चार से पेयर कर दें, एक कॉमा चार, यहां लिख दें एक कॉमा छह, सॉरी एक कॉमा पांच, यहां लिख दें एक कॉमा छह, आगे दो कॉमा चार, फिर इसके बाद दो कॉमा पांच, फिर इसके बाद दो कॉमा छह, और इसके बाद तीन की बारी आई तो यहां लिख देते हैं तीन कॉमा चार, फिर इसके बाद में तीन कॉमा पांच, और फिर इसके बाद में तीन कॉमा छह लिख देते हैं। तो ये हमारे पास देखो ऑर्डर पेयर बन गए और ए क्रॉस बी मानी कार्तीय गुणनफल दोनों समुच्चयों का ये कार्तीय गुणनफल तैयार हो गया, ठीक। तो आपको देखो एक बात और विशेष याद रखनी है, अगर हम बी क्रॉस ए निकालें तो ये कुछ अलग वैल्यू निकलेगी। B cross A, B cross A मतलब बी पहले लिखें ए बाद में लिखें, तो इसका देखो ऑर्डर चेंज हो जाएगा। याद रखना है कभी भी ए क्रॉस बी का मान बी क्रॉस ए के बराबर नहीं होगा। इसको हम लिख के नहीं दिखा रहे आपको, हम केवल इतना बताना चाह रहे हैं आपसे कि A cross B does not equal to B cross A.
ठीक, इतना भी आपको याद रखना, इतना ठीक है। इसके बाद कार्तीय गुणन के बाद बात करते हैं आपसे कि संबंध क्या है। जो हम आपको बताने जा रहे थे संबंध, उस पर आपको थोड़ा ध्यान देना है। संबंध क्या है, देखिए जो हमने आपको ए क्रॉस बी निकाला, ये आपका है क्या, ए क्रॉस बी, ये वाला, ठीक। और इसमें से अगर हम उप समुच्चय निकालें, इसके उप समुच्चय बनाएं, तो जो उप समुच्चय होंगे वही वास्तव में रिलेशन कहलाता है, वही संबंध कहलाता है। मतलब R is the subset of A cross B, इतना याद रखना है। समझो आपकी ये परिभाषा हो गई काय की, संबंध की, ये आपका संबंध कहलाएगा समझो, ठीक। इसमें से जितने भी उपसमुच्चय बनेंगे वो सब संबंध हो जाएंगे। भैया उपसमुच्चय बनेंगे कितने ये तो बताओ, उपसमुच्चय कितने बनेंगे? उपसमुच्चय आपको याद रखना है, किसी भी समुच्चय का एक उपसमुच्चय तो फाई होता है, एक उपसमुच्चय स्वयं समुच्चय होता है, मतलब ए क्रॉस बी भी एक आपका उपसमुच्चय हो जाएगा। और तो बहुत ढेर सारे होंगे ही होंगे, जैसे एक केवल एक ये ऑर्डर ले लें, एक कॉमा चार, ये किसका एक अवयव है, इसका एक उपसमुच्चय एक कॉमा चार भी हो जाएगा, एक एक कॉमा पांच हो जाएगा, एक कॉमा छह हो जाएगा, दो कॉमा चार हो जाएगा। फिर इसके बाद में ये ढेर सारे के बाद हम दो दो को मिला के लें, फिर तीन तीन को मिला के लें, फिर चार चार को मिला के लें, मतलब बहुत ढेर सारे बनेंगे। उनकी संख्या कितनी होगी पता है कितनी होगी? देखो कितनी होगी, उप समुच्चयों की संख्या जो होती है वही तो रिलेशनों की संख्या हो जाएगी। तो यहां पर लिखें संबंधों की संख्या, क्या लिखेंगे, संबंधों की संख्या। तो संबंधों की संख्या बराबर कितनी हो जाएगी, संबंधों की संख्या बराबर याद रखनी है टू की पावर एम गुणे एन। का मतलब जो भैया बताओ क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि एम मानी, एम मानी जो समुच्चय ए में अवयव थे वो एम है, समुच्चय बी में अवयव है वो एन है। अगर इन दोनों का मल्टीपल कर दिया जाए तो याद रखिए, देखो यहां पर समुच्चय ए में भी तीन अवयव थे और बी में भी तीन अवयव थे, तो यहां पर हम कह सकते हैं तीन की पावर नौ। मतलब इससे जो संबंध बनेंगे उनकी संख्या कितनी होगी, तीन की पावर नौ होगी। उसमें से हमने दो तो केवल बता दिया आपको। एक संबंध आपका कौन सा होगा याद रखिए, हमने बताया कि एक उपसमुच्चय इसका फाई होता है, इसलिए एक संबंध तो होगा फाई, मतलब ये रिक्त संबंध हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रिक्त संबंध हो जाएगा। और एक संबंध हमने बताया स्वयं समुच्चय भी उपसमुच्चय होता है, तो एक ये ए क्रॉस बी का जो भी मान हमारा निकला है वो भी वास्तव में एक संबंध है। तो आपको लिखना है A cross B is subset of A cross B, ठीक। ए क्रॉस बी जो होता है वो ए क्रॉस बी का ही उपसमुच्चय होता है। तो इस समुच्चय को क्या कहते हैं पता है, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं सार्वत्रिक समुच्चय, सार्वत्रिक संबंध, सार्वत्रिक संबंध, ठीक है। और इसको क्या कहते हैं, रिक्त संबंध। ये क्या है, रिक्त संबंध, ठीक। तो आपको पता हो गया रिक्त संबंध क्या है, सार्वत्रिक संबंध क्या है। तो इसके बाद एक तीसरे प्रकार का संबंध है, उसको कहेंगे तत्समक संबंध। तो तत्समक संबंध क्या है, इसको आइडेंटिटी रिलेशन भी कह सकते हो। तो वो तत्समक संबंध क्या है इसके बारे में देखो हम आपको लिख के बताएं। समुच्चय ए मान लेते हैं कोई समुच्चय ए है, इसमें संबंध आर तत्समक संबंध तब होता है, यहां लिख दें समुच्चय ए में संबंध आर, एक संबंध आर तत्समक संबंध, तत्समक संबंध तब होता है, तब होता है यदि A comma B, A comma B belong to R for all A comma B belong to A. मतलब ए कॉमा बी कहां से आना चाहिए, ए कॉमा बी ए समुच्चय से आना चाहिए तब, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि ए बराबर बी, मतलब ए और बी दोनों बराबर हों यहां पर इस तरीके से, ठीक। तो समुच्चय ए में एक संबंध आर तत्समक संबंध तब कहलाता है जब A comma B belong to R for all A comma B belong to A, A बराबर बी होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे संबंध को हम क्या कह सकते हैं, ये संबंध हमारा तत्समक संबंध कहलाता है, मतलब आइडेंटिटी रिलेशन कहलाता है, ठीक है। देखिए ये तो सारी बातें कुछ इस प्रकार की हैं कि आपकी गणित भाषा में एक अगर रियल लाइफ से कुछ एक उदाहरण देखें तो आप किसी एक व्यक्ति जो एक विशेष व्यक्ति है उसी से आप पापा कहते हैं, इसका मतलब आपका और आपके पापा का कैसा संबंध हो गया, एकल संबंध हो गया, ठीक है। मतलब किसी एक व्यक्ति जो विशेष है उसी से आपका एक संबंध हो तो ऐसे संबंध को क्या कहोगे आप, ऐसे संबंध को आप तत्समक संबंध कहोगे। इसी प्रकार अगर हम रियल लाइफ से अगर हम रिक्त संबंध की बात करें तो रिक्त संबंध किसे कहेंगे, वैसे तो हमने आपको गणितीय भाषा में तो बताया, लेकिन अगर हम ये कहें कि आपको अगर दैनिक हिसाब से अगर कुछ ऐसी परिभाषा देनी है जिससे आपको रिक्त संबंध दिखने लगे, तो रिक्त संबंध हम ऐसे कह सकते हैं जिससे हम कभी जिस व्यक्ति से ना मिले हो। जैसे मान लें थोड़ी देर के लिए कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन हैं उनसे हमारा कोई लेना देना नहीं, कभी उनसे क्या मिले हम, नहीं मिले, कोई संबंध स्थापित नहीं हुआ, कोई युग्मन नहीं हुआ। तो हमने बताया जब युग्मन नहीं हुआ तो युग्मन ही तो संबंध होता है, जब हम कभी मिले नहीं तो इसका मतलब उनसे हमारा कोई संबंध नहीं, तो हम उस संबंध को क्या कहेंगे, रिक्त संबंध कहेंगे, ठीक है। तो ये तो सारी बातें हमने बताई कि ये तो सारी बातें कुछ इस प्रकार की हैं जो आपने कक्षा 11 में पढ़ी हैं, लेकिन आज आपको अब क्या पढ़ना है उनके बारे में थोड़ा ज्यादा गौर करना है, क्योंकि अब यहां से मसाला आपका अपने के लिए स्टार्ट हो रहा है, ठीक। ये तो सारी पुरानी बातें थी। तो अब आपको पढ़ना है द्वैधारी संबंध। क्या पढ़ना है, द्वैधारी संबंध। तो द्वैधारी संबंध क्या होता है, ए से ए का जो रिलेशन होता है उसका जो उपसमुच्चय आएगा वो आपका संबंध द्वैधारी संबंध कहलाएगा। हमने बताया संबंध होता क्या है, संबंध वास्तव में ए क्रॉस एक, जैसे ए और बी, तो ए क्रॉस बी निकालते हैं और ए क्रॉस बी में जो, जो आपके एलिमेंट होते हैं उन एलिमेंट से हम कुछ बाहर निकाल लेते हैं, उनके उप समुच्चय बनाते हैं, वही तो हमारे संबंध होते हैं।
तो यहां पर हम ए और बी से संबंध स्थापित नहीं करेंगे, ए से ए का संबंध स्थापित करेंगे, मानी ए क्रॉस ए निकालेंगे। तो उसके जो उपसमुच्चय होंगे उनसे जो संबंध होगा उनमें कुछ संबंधों में टाइप्स होंगे, मतलब उनके कुछ प्रकार होंगे, उन्हीं को हमें यहां पर पढ़ना है। तो उनके क्या-क्या प्रकार होंगे चलिए ये देख लेते हैं। सबसे पहले आपको देखना है स्वतुल्य संबंध। क्या देखना है? स्वतुल्य संबंध। देखिए स्वतुल्य, स्वतुल्य संबंध बहुत ध्यान से पढ़ना है भैया। द्वैधारी संबंध में सबसे पहले आपको पढ़ना है स्वतुल्य संबंध, मानी रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव रिलेशन। तो ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन है क्या, बहुत ध्यान से एकदम पूरा दिमाग यहां कंसंट्रेट करें और आपको बिल्कुल एकदम बढ़िया सा समझ में आएगा, कतई कभी नहीं भूलोगे। बस बहुत ध्यान से समझते रहो, यहां पूरे कंसंट्रेट दिमाग बोर्ड पर रखिए आप। तो यहां पर स्वतुल्य संबंध से क्या मतलब है? स्वतुल्य संबंध से आपके देखो गणितीय भाषा में इसको हम इस प्रकार लिखेंगे, A comma A belong to R for all A belong to R A. मतलब, मतलब सीधा सीधा ये है कि हम अगर ये कोई एक समुच्चय मान लें और समुच्चय में कुछ अवयव लिख दें, एक दो तीन मान लो ये अवयव है। देखो इसका हम पूरा आपको अर्थ बताएंगे, इसका क्या मतलब है, समझें बहुत ध्यान से। अगर कभी ए समुच्चय है उसमें हमने एक कॉमा दो कॉमा तीन ये एक अवयव मान लिए और इससे हम अगर रिलेशन बनाएं तो रिलेशन देखो कैसे बनाएं, हम अपनी मर्जी से, देखो आपको पता है रिलेशन बनाते कैसे हैं। अगर हम ए का ए से क्रॉस प्रोडक्ट कराएं और फिर बाकी उसके बाद जो हमें उनके एलिमेंट मिलेंगे उन एलिमेंट्सों को कुछ अलग करके हम रिलेशन तैयार करेंगे। वो अलग रिले जो हमने बनाए एलिमेंट अलग किए हैं उनमें से हम लिख लेते हैं, जैसे एक कॉमा एक लिख लें, एक कॉमा दो लिख लें, एक कॉमा दो लिख लें, दो कॉमा दो लिख लें, यहां तीन कॉमा तीन लिख लें। तो इस तरीके से मान लो हमने ये चार एलिमेंट उसमें से बाहर निकाल लिए तो आपका ये रिलेशन हो जाएगा। और ये रिलेशन आपको ये चेक करना है कि ये स्वतुल्य है या नहीं। तो कैसे चेक करोगे? इस प्रकार का केवल प्रश्न आपको देगा कि यहां पर एक, एक कोई समुच्चय देगा और उस समुच्चय में ये संबंध देगा, आपसे पूछेगा कि ये स्वतुल्य है या नहीं। बस इतना से काम है, बहुत ज्यादा नहीं है, बस घबराने की कोई बात नहीं, एकदम बढ़िया से समझना है कि कैसे आपको ये चेक करके पता चल जाएगा कि स्वतुल्य है या नहीं। देखिए ध्यान दें, आपको यहां पर लिखा हुआ है A comma A belong to R, मतलब एक से एक, देखो ध्यान दें यहां पर एक से एक का संबंध होना चाहिए, दो से दो का होना चाहिए, तीन से तीन का होना चाहिए। यहां पर ऐसा नहीं है कि एक का एक से संबंध हो जाए, दो का दो से हो जाए, लेकिन तीन का तीन से ना हो, ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि सवाल में लिखा है for all A belong to A, मतलब ए के सारे अवयव जो हैं वो इसमें से युग्मन होना चाहिए, तभी हम कह सकते हैं कि वो आपका स्वतुल्य संबंध है। देखिए बिल्कुल आसान बात है, देखो एक से एक का संबंध एक कॉमा एक, दो का दो से संबंध दो कॉमा दो, तीन का तीन से संबंध तीन कॉमा तीन। तो यहां पर अगर इस प्रकार का कोई रिलेशन है, इसमें अगर ये सब कुछ आते हैं तो ये रिलेशन आपका क्या हो जाएगा, स्वतुल्य संबंध हो जाएगा। देखिए एक कॉमा एक आ रहा भैया, दो कॉमा दो इसमें आ रहा, तीन कॉमा तीन भी आ रहा, तो निश्चित रूप से ये आर जो है वो आपका क्या है, स्वतुल्य संबंध है, पक्का। अब आप ये कहोगे कि सर इसमें एक अलग एक कॉमा दो लिखा है, लिखा रहने दो, कोई समस्या नहीं, बस हमें तो ये देखना है कि एक कॉमा एक लिखा है या नहीं, दो कॉमा दो लिखा है या नहीं, तीन कॉमा तीन लिखा है या नहीं, ऐसा देखना है, ठीक। तो इनका हमें अगर युग्मन मिलता है तो हम लिख देंगे कि ये स्वतुल्य है, अदरवाइज नहीं। इतना ठीक है। इसके बाद देखो हम ऐसे भी कह सकते हैं, अगर हम अपना कभी फोटो देखते हैं, शीशे में अपनी फोटो देखते हैं तो बिल्कुल जैसी हमें वैसी तो फोटो दिखाई देती है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। तो यहां पे भी वही बात है, एक का एक से संबंध, दो का दो से संबंध, तीन का तीन से संबंध। तो ये जो आपके एलिमेंट लिखे हुए हैं वही देखना चाहिए, मतलब एक से एक का प्रतिबिंब होना चाहिए, दो से दो का प्रतिबिंब होना चाहिए, तीन से तीन का प्रतिबिंब होना चाहिए। तो हम कह सकते हैं कि ऐसे रिलेशन को क्या कहेंगे हम, स्वतुल्य संबंध कहेंगे। ठीक है भैया, कोई इसमें डाउट नहीं। इसके बाद देखिए अब ये और भी उदाहरण लेंगे, कतई परेशान ना हो, इसके सारे क्वेश्चन भी करवाएंगे। इसके बाद एक दूसरा संबंध है, उसको कहेंगे हम सममिति संबंध। क्या कहेंगे, सममिति संबंध। सममिति संबंध। तो इस सममिति संबंध को कैसे करोगे, इसको हम कहते हैं सममिति संबंध को सिमेट्रिक, सिमेट्रिक रिलेशन। देखो भाई कैसे सिमेट्रिक रिलेशन है क्या। सिमेट्रिक रिलेशन का मतलब है, जैसे देखो अब जैसे हमने इसकी गणितीय भाषा लिखी थी वैसे इसकी भी समझो। जैसे हम मान लेते हैं A comma B, A comma B belong to R, A comma B कहां पर है, आर में है, आर मतलब संबंध में है। और इसी प्रकार यहां से अगर A comma B belong to R implies that B comma A belong to R, अगर ये भी आर में हो तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं, जबकि ए बी कहां से लिए गए हैं, ए कॉमा बी जो लिए गए हैं वो आपके कहां से, ए समुच्चय से लिए गए। ठीक है, तो यहां पर आपको याद रखना है कि अगर ए से बी का संबंध है, वही बी से ए का संबंध हो, तो निश्चित रूप से ऐसे संबंध को क्या कहेंगे हम, सिमेट्रिक संबंध कहेंगे। तो यहां पर देखो एक इसका उदाहरण ले लेते हैं। जैसे मान लें कि अभी हमने आपको एक समुच्चय लिया था, उसमें लिख दिया था एक कॉमा दो कॉमा तीन, ये तीन अभी अब ले लिए थे। इसी से एक अगर रिलेशन आर बना के तैयार करें तो वो आर इस प्रकार भी हो सकता है, एक कॉमा दो, दो कॉमा एक, दो कॉमा तीन, और यहां लिख लेते हैं तीन कॉमा तीन। तो अब आपको चेक करना है कि ये जो रिलेशन है वो वास्तव में सममिति संबंध है या नहीं। तो कैसे चेक करते हैं, हमने आपको बताया कि ए से A comma B belong to R imply that B comma A belong to R, मतलब कुल मिला के हम ये कह सकते हैं कि अगर ए बी आर को बिलोंग कर रहा है तो बी ए भी आर को बिलोंग करना चाहिए। तो यहां पर इसी प्रकार आप देखें ये, ये लिखा है एक कॉमा दो, तो दो कॉमा एक होना चाहिए भैया, है बिल्कुल एकदम पक्का है।
इसी प्रकार आगे देखिए, यहां पर लिखा है दो कॉमा तीन, तो यहां तीन कॉमा दो होना चाहिए, भैया तीन कॉमा दो है ही नहीं, इसका मतलब इस संबंध को हम सममिति संबंध नहीं कहेंगे। अगर एक कॉमा दो है तो दो कॉमा एक होना चाहिए, तीन कॉमा दो है, सॉरी दो कॉमा तीन है तो तीन कॉमा दो होना चाहिए। यदि यहां पर तीन कॉमा दो हम यहां लिख दें तो हम कह सकते हैं कि ये आपका संबंध है वो कैसा संबंध है, सममिति संबंध है। ठीक है, मतलब कुल मिला के उल्टा पुल्टा कर दें, एक ही जैसा रहा है, इसको पलट दें और वही मिले इसमें, तो इसका मतलब ये संबंध आपका क्या है, ये आपका संबंध सममिति संबंध कहलाएगा। एक और उदाहरण देखें, जैसे हम मान लें कि जो हमने ए लिया है वो तो आपका समुच्चय तो वही है, इससे अगर हम संबंध कोई इस प्रकार बना दें, ये एक कॉमा दो, दो कॉमा तीन और यहां पर दो कॉमा एक लिख दें और यहां पर तीन कॉमा दो लिख दें और यहां पर एक कॉमा दो, एक कॉमा तीन लिख दें, एक कॉमा तीन लिख दें, तो अब आप ये बताओ कि ये संबंध आपका सममिति संबंध है या नहीं। तो हमने बताया कि भैया उल्टा पुल्टा होना चाहिए, हो जाए तो है, नहीं है तो नहीं है सममिति। यहां देखिए एक कॉमा दो, दो कॉमा एक मिलना चाहिए, ये देखो मिल गया। दो कॉमा तीन, तीन कॉमा दो मिलना चाहिए, ये भी मिल गया। अब इसके बाद एक कॉमा तीन है, तीन कॉमा एक है ही नहीं, इसका मतलब ये हम कह सकते हैं सममित संबंध नहीं है। ठीक, अगर उल्टा दोनों का उल्टा मिले, मतलब ये जो मिले उसका उल्टा मिले, अगर उल्टा नहीं मिलता है तो इसका मतलब ये संबंध आपका सममित संबंध नहीं है। ठीक है, क्लियर। चलिए इसके बाद एक संबंध आपका और रह गया, उसको कहेंगे हम संक्रामक संबंध। क्या कहेंगे उसको हम? संक्रामक संबंध। तो संक्रामक संबंध क्या है, देखो यहां पर लिख देते हैं संक्रामक, संक्रामक संबंध। तो संक्रामक संबंध को इंग्लिश में क्या कहोगे, इसको कहोगे ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव रिलेशन। ठीक, ये देखिए ट्रांजिटिव रिलेशन क्या होता है। देखिए आपको ये समझना है, जैसे हम ये कहें आपसे A comma B belong to R, A comma B belong to R, B comma C, B comma C belong to R, B comma C belong to R, तो निश्चित रूप से A comma C belong to यदि आर आ जाए, क्या आ जाए, A comma C belong to R आए, तो निश्चित रूप से हम ऐसे रिलेशन को क्या कहेंगे, संक्रामक संबंध कहेंगे। एक बार फिर से समझें, A comma B belong to R मतलब ए बी दोनों आर में हो, B comma C belong to R मतलब बी सी दोनों आर में हो, तो ए सी बी आर में यदि होता है तो ऐसे संबंध को क्या कहते हैं हम, संक्रामक संबंध कहते हैं। जैसे एक उदाहरण लें, वही उदाहरण फिर ले लेते हैं, ए बराबर वन कॉमा टू कॉमा थ्री, यहां से हम रिलेशन बना दें तो रिलेशन कुछ इस प्रकार देखो बनाए, ध्यान दें, एक कॉमा दो, दो कॉमा तीन, और यहां से अगर एक कॉमा तीन यहां लिख दिया जाए तो ये रिलेशन आपका निश्चित रूप से हम कह सकते हैं संक्रामक संबंध होगा। क्यों होगा, देखिए ध्यान से समझें। देखो यहां से ये है ए, ये है बी, तो ए का बी से संबंध, यहां बी ये सी, तो बी का सी से संबंध, तो क्या होना चाहिए, ए का सी से संबंध होना चाहिए। यहां देखो ए से सी का क्या, क्या संबंध है, एक कॉमा तीन, एक कॉमा तीन है ना, तो यहां पर ऐसे रिलेशन को क्या कहेंगे हम, संक्रामक संबंध कहेंगे। बोलो भाई ठीक है, कोई समस्या? अब एक बात विशेष ये भी याद रखनी है कि अगर A comma C belong to R ना हो, मतलब इसको हम यहां काट दें, तो निश्चित रूप से हम ये कहेंगे कि ये संक्रामक संबंध नहीं है। ये जरूरी है कि A comma B belong to R, B comma C belong to R, तो निश्चित रूप से A comma C belong to R होना चाहिए, तो ही इस संबंध को हम संक्रामक संबंध कहेंगे। और यदि A comma C belong to R ना आए तो ऐसे संबंध को हम कहेंगे कि संक्रामक संबंध नहीं है। ठीक है, क्लियर। तो ये तो सारे बातें हो गई आपकी, ये जो रिलेशन बताए उनसे संबंधित हो गई सारे, हम ये कह सकते हैं कि सारी संबंध से संबंधित सारी बेसिक चीजें आपकी खत्म हो गई। अब इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको कर लेते हैं। बहुत ज्यादा हमने मतलब ऐसे क्वेश्चनों को रखा है जो आपको बोर्ड में बिल्कुल एकदम 100% मिलने वाले होंगे। ठीक है, तो इनको बहुत अच्छी तरीके से कंप्लीट कर लेना है। और देखते हैं ये है क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से, इसको रब कर दें तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में बहुत बार पूछा गया। ठीक है, तो हम ऐसे ही सारे इंपॉर्टेंट प्रश्नों का यहां पर आपको संग्रह देने वाले हैं। आपको बहुत ही मन लगा के पढ़ना है, एक एक करके सारे प्रश्नों को कंप्लीट करना है। तो यहां पर जो प्रश्न एक पहला दिया गया है उसका रूप कुछ इस प्रकार है। देखो समुच्चय दिया है एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार, इसमें संबंध आर निम्न प्रकार से परिभाषित है। यहां पर देखो आर जो संबंध है वो दिया गया है एक कॉमा दो, दो कॉमा दो, एक कॉमा एक, चार कॉमा चार, एक कॉमा तीन, तीन कॉमा तीन और तीन कॉमा दो, यह एक संबंध है। इसमें से यहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, चार यहां विकल्प दिए गए हैं कि ये स्वतुल्य तथा सममिति है किंतु संक्रामक नहीं है। दूसरा विकल्प दिया गया है स्वतुल्य है किंतु सममिति तथा संक्रामक नहीं है, सममिति तथा संक्रामक है किंतु स्वतुल्य नहीं है। और चौथा विकल्प है एक तुल्यता संबंध है। तो हमें यहां पर सारे संबंधों को चेक करना है, फिर पता चल जाएगा कि कौन सा विकल्प सही है हमारा। तो सबसे पहले हम यहां पर जो दिया गया है कोई एक समुच्चय दिया गया है, इस समुच्चय ए को ये ए नाम दे देते हैं और ए बराबर हमें दिया गया है one comma two comma three comma four और इसके बाद में रिलेशन आर बराबर भी हमें दिया गया है वन कॉमा टू, Two comma two, one comma one और ये है four comma four, one comma three, three comma three और ये है आपका थ्री कॉमा टू। यहां पर ये देखो रिलेशन हमें दिया गया है। तो इसमें हमें करना क्या है, हमें सबसे पहले स्वतुल्य चेक कर लेना है। यहां लिख दें स्वतुल्य। स्वतुल्य के लिए सबसे पहले हमें स्वतुल्य के लिए या पहले स्टेप में हमें स्वतुल्य चेक कर लेना है। तो कैसे करते हैं, आपको हमने बताया कि अगर यहां पर यह संबंध जो दिया गया है इस संबंध में क्या क्या हो, एक कॉमा एक हो, दो कॉमा दो हो, तीन कॉमा तीन हो, चार कॉमा चार हो, अगर ये है इसमें, क्योंकि एक जो है देखो यहां पर ऐसे स्पष्ट लिख दिया करो, एक जो है वो अवयव है काय का, ए का अवयव है। तो यहां पर अगर एक कॉमा एक आर में आ जाए, एक कॉमा एक अगर आर में आ जाए तो निश्चित रूप से हम कहेंगे कि ये आपका स्वतुल्य है। इसी प्रकार दो भी इसका अवयव है तो दो कॉमा दो भी इसमें आना चाहिए, तीन कॉमा तीन भी अवयव है तो तीन कॉमा तीन भी इसमें आना चाहिए, चार इस समुच्चय का अवयव है तो चार कॉमा चार भी इसमें आना चाहिए। तो ये सब कुछ अगर इसमें आते हैं तो लिख देंगे कि ये स्वतुल्य है। क्लियर सी बात है। तो यहां पर देखो एक बिलोंग कर रहा है ए को, मतलब ए में समुच्चय ए में एक अवयव एक है, तो यहां पर एक कॉमा एक देखो आर में भी तो है, तो हम कह सकते हैं अतः ये आर जो है आर स्वतुल्य संबंध है, स्वतुल्य। देखो हमने केवल एक के लिए बताया, आपको लिखना सब कुछ है। क्या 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 लिखना है यहां पर देखो लिखना है दो बिलोंग कर रहा है ए को, दो बिलोंग टू ए, इसका मतलब दो कॉमा दो बिलोंग टू आर अगर है तो ये क्या है, स्वतुल्य होगा। तो आप यहां पर एकदम एक साथ एक सारी बातें एक साथ लिख दें, क्या एक कॉमा दो बिलोंग टू आर, दो कॉमा दो बिलोंग टू आर, यहां पर सारी चीजें एक साथ लिख दें। तीन कॉमा तीन, तीन कॉमा तीन बिलोंग टू आर और इसी प्रकार चार कॉमा चार बिलोंग टू आर, मतलब आर में एक कॉमा एक भी है, दो कॉमा दो भी है, तीन कॉमा तीन भी है, चार कॉमा चार भी है। तो हम कह सकते हैं कि ये आर जो है वो संबंध कैसा है, स्वतुल्य संबंध। ठीक है, तो आपको लिखना है स्वतुल्य संबंध है। यहां लिख दें तीन, तीन बिलोंग टू ए, यहां लिख दें चार बिलोंग टू ए, तो आपको लिखना है अतः आर स्वतुल्य संबंध है, स्वतुल्य संबंध है। ठीक है भाई, बताओ इसमें कोई समस्या? कोई समस्या नहीं, एकदम फिट। इसके बाद हम चेक कर लेते हैं दूसरे संबंध को, मतलब हमें चेक करना है कि ये सममिति है या नहीं। यहां लिख दें सममिति के लिए, सममिति के लिए सिमेट्रिक कैसे चेक करते हैं, उसके लिए हमने आपको बताया क्या करते हैं हम, हम कहते हैं A comma B, A comma B belong to R implies that B comma A belong to R. यही तो हमने आपको बताया कि अगर ऐसा होता है कि ए कॉमा बी आर में है, तो बी कॉमा ए भी आर में यदि है तो निश्चित रूप से ये क्या संबंध हो जाएगा, सममिति हो जाएगा। तो भैया चेक कर लो क्या बात है, एक कॉमा दो, देखिए एक कॉमा दो और एक कॉमा दो अगर यहां है और दो कॉमा एक भी यहां अगर है तो इसको हम कहेंगे सममिति, अदरवाइज सममिति नहीं है। तो आप बताओ भैया एक कॉमा दो यहां है, यहां से यहां तक पूरे में देखो क्या लग रहा है, कहीं दो कॉमा एक लिखा है? नहीं लिखा है, इसका मतलब इसको हम कह सकते हैं सममिति नहीं है। यहां लिख दें चूंकि one comma two belong to R, एक कॉमा दो तो आर को बिलोंग कर रहा है, बट यहां लिख दें लेकिन दो कॉमा एक, दो कॉमा एक does not belong to R. अतः आपको यहां लिखना है अतः आर सममिति नहीं है, सममिति नहीं है। और हमें दुनिया की बातें देखना ही नहीं है, उसने एक ही ने काम बिगाड़ दिया, क्योंकि एक कॉमा दो आर में है लेकिन दो कॉमा एक आर में नहीं है, इसका मतलब काम खत्म, सममिति नहीं है। इसको लिखना है सममिति नहीं है। इसके बाद तीसरा संबंध चेक करना है संक्रामक। संक्रामक बताओ संक्रामक है या नहीं। इसके लिए हमने आपको संक्रामक के लिए हमने इसके लिए भी आपको रूल बताया, क्या बताया आपको, बताया कि A comma B belong to R, A comma B belong to R और B comma C belong to R, तो क्या होना चाहिए, तो होना चाहिए A comma B belong to A comma C belong to A comma C belong to R होना चाहिए। तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं संक्रामक है। देखो A comma B belong to R, B comma C belong to R, तो हमने क्या बताया A comma C belong to R होना चाहिए, तो निश्चित रूप से ये संक्रामक है अन्यथा नहीं है। तो यहां चेक कर लेते हैं, देखो ध्यान दें एक कॉमा दो, दो कॉमा तीन है क्या यहां, एक कॉमा दो, देखो यहां पर तीन हम राशियां मान लें कि एक दो तीन, ये तीनों कहां से, ए से हमने ली है। देखो ए से हमने एक कॉमा दो कॉमा तीन ली है, तो यहां से हम लिख दें अगर एक कॉमा दो, एक कॉमा दो बिलोंग टू आर, देखो ध्यान दें एक कॉमा दो, एक कॉमा दो आर में है, है पक्का, लेकिन ध्यान दें कि दो कॉमा तीन, दो कॉमा तीन does not belong to A, देखो ध्यान दें दो कॉमा तीन तो इसमें कहीं है ही नहीं, है ही नहीं ना, एक कॉमा दो तो है लेकिन दो कॉमा तीन नहीं है। और इसके बाद में ध्यान दें कि अगर ऐसा होता तो क्या होता, एक कॉमा तीन, यहां देखो एक कॉमा तीन, एक कॉमा तीन बिलोंग टू ए है या नहीं, सॉरी बिलोंग टू ए नहीं बल्कि आर, एक कॉमा तीन बिलोंग टू आर, तो एक कॉमा तीन बिलोंग टू आर मतलब एक कॉमा तीन तो इसमें आर में है लेकिन दो कॉमा तीन इसमें नहीं है, इसका मतलब ये संबंध संक्रामक नहीं है। ये तीनों बातें होनी चाहिए। एक कॉमा दो बिलोंग टू आर मतलब हमने क्या बत, क्या बताया, A comma B, A comma B belong to R, B comma C belong to R, तब A comma C belong to R भी होना चाहिए, मतलब ए कॉमा सी भी आर में होना चाहिए। तो यहां पर ए कॉमा सी तो भाई है, लेकिन B comma C, B comma C belong to R, मतलब B comma C R में नहीं है। इसका मतलब ये संबंध कैसा संबंध है, संक्रामक नहीं है। क्या लिखना है, संक्रामक नहीं है, संक्रामक नहीं है। अब आप इसके आंसर पे आ जाओ, हमें क्या क्या बताना। तो यहां पर देखो चेक करें, स्वतुल्य है किंतु सममिति नहीं तथा संक्रामक नहीं। देखो ध्यान दें, स्वतुल्य तो है लेकिन ना तो सममिति है ना ही संक्रामक है। तो यहां पर देखिए विकल्प नंबर सेकंड वाला आपका सही है। ठीक है, समझ में आया, कोई डाउट नहीं। तो यहां पर यह आपका पहला प्रश्न कंप्लीट। इसी प्रकार का अगर ये ना आया प्रश्न तो आप यूं मानो कि इसका कोई एक भैया आ जाएगा, पक्का आ जाएगा, पक्का आ जाएगा। ठीक, तो इस तरीके से आपको एक कोई ये समुच्चय दिया जाएगा, उसका एक संबंध दिया जाएगा और फिर आपसे ये पूछा जाएगा कि बताइए कि सममिति है, स्वतुल्य है या संक्रामक है या क्या है और क्या नहीं है, जरूर आएगा। ठीक, तो एक तरीका का एक प्रश्न आपको मिल गया। दूसरा टाइप का एक दूसरा प्रश्न देखें तो इसी क्रम में यह है क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये भी बहुत बार पूछा गया, बहुत बार एकदम पूछा गया है प्रश्न ये। तो इसमें भी यही इसी प्रकार का है। देखो लिखा है समुच्चय n में r बराबर x कॉमा वाई जहां x प्लस टू वाई बराबर आठ द्वारा प्रदत्त r का प्रांत निम्न में से कौन सा है, ये आपको विकल्प छांट के बताना है। देखिए बहुत समझदारी से काम करेंगे। यहां पर हमें जो समुच्चय उस वाले प्रश्न नंबर एक में जो समुच्चय दिया गया था वो समुच्चय ए हमने माना था। यहां पर ए बराबर क्या दिया गया है, कोई भी प्राकृतिक संख्या है, मतलब ए बराबर एन दिया गया है। तो आपको इसमें रिलेशन जो दिया गया है वो दिया गया है, देखो कितना x कॉमा वाई जहां पर x प्लस टू वाई की वैल्यू बराबर में कितनी है, आठ है। तो यहां पर इस रिलेशन को देखो कैसे लिखोगे, आपको यहां लिख देना है। एक बात करते हैं, देखो यहां पर जो हमें ये दिया गया है, क्या दिया गया है, x प्लस टू वाई बराबर में आठ दिया गया है। देखो x और y कहां से लेने होते हैं, a से लेने होते हैं, और a बराबर क्या है, one two three four five, n, n मानी कोई भी नेचुरल नंबर। तो यहां से x प्लस टू वाई बराबर आठ, तो यहां से अगर हम पक्षांतर करके इस प्रकार लिख दें टू वाई बराबर आठ माइनस एक्स, या y बराबर लिख दें आठ माइनस एक्स बटी में दो, इसमें कोई डाउट। अब आपको क्या करना है, देखिए यहां पर हमने बताया कि x और y दोनों कहां से लेने होते हैं, a से, और a बराबर है n, n का मतलब एक दो तीन चार, तो इसका मतलब x y z, sorry x और y के मान हमें क्या रखना है, एक दो तीन, यही आने चाहिए। ठीक, तो देखिए यहां पर, यहां पर अगर हम जैसे ही x की वैल्यू एक रख दें, ध्यान से समझना, x की वैल्यू एक लिख दें तो यहां पर आठ में से एक घटेगा सात बचेगा, सात का बटे में दो करेंगे सात बटे दो, ये तो नेचुरल नंबर नहीं आया। इसका मतलब x का मान कभी हमें एक रखना ही नहीं है, क्योंकि y का मान तो एक आना चाहिए, वो आ, आ, मतलब एक नहीं बल्कि एक या दो या तीन कोई पूर्णांक आना चाहिए, मतलब ये है। तो यहां पर है नहीं, तो इसका मतलब यहां पर हम x का मान एक नहीं रखेंगे। फिर क्या लिखेंगे, x का मान दो लिख के देख लेते हैं, x बराबर दो, तो देखो y बराबर कितना आएगा, आठ में से दो घटेगा और बटे में दो लिखना है तो निश्चित रूप से छह का आधा तीन बचेगा ही। बोलो सही है।
मतलब x का मान जब दो लिखें तो y का मान पूर्णांक आ रहा है, इसका मतलब दो हमें x का मान दो ठीक है, y का मान तीन निकला। चलिए यहां पर अगर हम अब तीन लिख दें, तीन तो वैलिड है क्योंकि तीन रखने से अगर y का मान लेकिन पूर्णांक आए तो वैलिड है। तो यहां पर हम y बराबर x बराबर तीन लिखें तो तीन लिखने से पांच में से तीन घटे, सॉरी आठ में से तीन घटेगा पांच बचेगा, और पांच में दो का भाग करें तो ये पूर्णांक नहीं आएगा। इसमें तीन भी रखने से काम नहीं चलने वाला है, तो x बराबर चार रख के देख लेते हैं। तो यहां से देखो y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आठ माइनस चार बटे दो, चार बटे दो बराबर कितना, दो, ठीक है। यहां पर x की वैल्यू इसकी के क्रम में अगर हम छह रखें तो हमारा ये y का मान पूर्णांक मिलेगा। देखो y बराबर हो जाएगा आठ माइनस छह बटे में दो, मतलब दो बटे दो बराबर में एक। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि जो r हमारा निकल के आया वो देखो कितना आया, r बराबर है क्या, x कॉमा वाई, x का मान दो y का मान तीन, तो मतलब दो कॉमा तीन। X का मान चार y का मान दो, मतलब चार कॉमा दो। X का मान छह y का मान एक, तो छह कॉमा एक। तो यहां पर देखो ये r निकल के आ गया ये। अब इसमें आपसे पूछा गया है कि इसका डोमेन क्या है, मतलब इसका प्रांत क्या है। यहां जो x, ये वाला x होता है, ये आपका इसका क्या कहलाता है, प्रांत कहलाता है, मानी डोमेन कहलाता है, और ये इसका रेंज कहलाता है, मानी परिसर कहलाता है। ठीक, तो आपको लिखना है r का प्रांत, r का प्रांत लिखना है। तो r का प्रांत बराबर देखो क्या लिखोगे आप, हमने बताया x x x, मतलब ये x वाला, ये x और ये x, मतलब दो कॉमा चार कॉमा छह, दो कॉमा चार कॉमा छह, दो चार छह, ये आपके क्या बन जाएंगे, प्रांत बन जाएंगे। अगर परिसर पूछे जाते तो आपको लिखना होता तीन दो एक। तो यहां पर देखिए प्रांत पूछा गया, कौन सा विकल्प सही है देख लीजिए, दो कॉमा चार, दो कॉमा छह कॉमा दो कॉमा दो कॉमा चार कॉमा छह लिखना है ना, दो कॉमा चार कॉमा छह, दो कॉमा चार कॉमा छह। अब देखिए यहां पर दो कॉमा चार कॉमा छह कहां पर है, देखो ये देख रहा, ठीक है, तो यहां पर सेकंड थर्ड वाला विकल्प सही है। समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये है क्वेश्चन नंबर तीन। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन को कैसे करोगे, करने से पहले एक बात समझनी है आपको कि यहां पर जो हमें प्रश्नों का थोड़ा बहुत हल भी देना होता है, भाई छोटा प्रश्न है जरूर, अगर बाई दबे कुछ गणना करनी है, अगर आपको आंख टटोल के बंद करना है तो गणना की कोई जरूरत नहीं है, भाई आंख टटोल के बंद नहीं करना है, क्योंकि आंख टटोल के अगर आप टिक लगा देंगे तो कुछ गड़बड़ भी हो जाएगा, वो तो प्रोबेबिलिटी ऐसे समझो कि गड़बड़ में है, ऐसे मानो। तो आपको क्या करना है कि इन प्रश्न, इस प्रश्न को सबसे पहले सॉल्व अगर करना है तो कहां करना है, इसमें अगर हम दाएं वाले पेज पर फेर कर रहे हैं, इसके जो बायां पेज होता है, बायां पेज, उस बायां पेज पर आप रफ कार्य करें और बाद में जो आंसर आए उसको आप यहां लिख के और इस पर आप रफ लिख दें और सीधा एक बिल्कुल मैटेंगे नहीं, बिल्कुल घुच-पुच ऐसे नहीं काटोगे, बिल्कुल एक क्रॉस का निशान लगाएं, रफ लिख दें या रफ अकेला लिख दें, कोई समस्या नहीं। तो आपको क्या करना है कि आप दाएं हाथ पर, दाएं वाले पेज पर आपको ये सारे विकल्पों का आंसर देना है बढ़िया सा एकदम, ठीक है।
और उसके साइड में जो पेज है उस पर आपको रफकार कर देना है, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए ये प्रश्न संख्या तीन है, इसमें लिखा है कि कोई समुच्चय आर जो सॉरी कोई समुच्चय एन है, आपको हमने बताया कि जो समुच्चय हम लेते हैं उसको ए से डिनोट करते हैं और ए बराबर प्रश्न में क्या कहा गया है, एन। एन मतलब एक दो तीन चार पूर्णांक कोई संख्या है। और यहां पर आर बराबर जो हमें दिया गया है वो क्या है, देखो लिखा है A comma B such that A equal to B minus two, जबकि बी की वैल्यू कितनी है, छह से अधिक। तो यहां पर देखो बी की वैल्यू छह से अधिक रख के देख लेते हैं, यहां पर हमारा आर का मान ज्ञात हो जाएगा। बी का मान छह से अधिक मतलब सात हो सकता है, आठ हो सकता है, नौ हो सकता है, कोई भी पूर्णांक हो सकता है, क्योंकि जो एन है वो एन का मतलब क्या है, कोई भी पूर्णांक। तो लेकिन पूर्णांक छह से कम नहीं रखना है। प्रश्न में कहा गया है छह से अधिक लिखना है, तो कोई बात नहीं, छह से अधिक लिख देते हैं। तो यहां पर जैसे ही हम छह से अधिक लिखेंगे तो ए की वैल्यू बताओ कितनी हो जाएगी। मान लें थोड़ी देर के लिए कि बी की वैल्यू हम सात रख देते हैं, कितनी, सात। और जब बी की वैल्यू सात रखेंगे तो ये यहां पर देखो बी की वैल्यू अगर सात रख दें तो ए की वैल्यू हो जाएगी सात में से दो घटाओ, बताओ कितना बचेगा, पांच, ठीक है। अगर हम बी की वैल्यू आठ रख दें तो निश्चित रूप से ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, यहां आठ रख दें तो आठ में से दो घटाएंगे तो छह मिल जाएगी। अगर बी की वैल्यू हम यहां नौ रख दें तो ए की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, नौ में से दो घटाएं सात मिल जाएगी। बोलो सही है ना। तो ये सब हमने बताया कि आपको रफ में लिखना है, ओरिजिनल पेज पर नहीं लिखना है आपको, क्योंकि यहां पर विकल्प है तो सीधा विकल्प लिखना है, लेकिन बाएं साइड पर लिखना है इसको, ठीक, जरूर लिखना है इसको। तो यहां देखिए आर बराबर कैसे करोगे, आर बराबर ए कॉमा बी लिखना होता है। ए की वैल्यू हमने देखो यहां पर अगर पांच रखी है, ए की वैल्यू पांच मिली, बी की वैल्यू सात मिल गई, सही है। अगर हमने देखो बी की वैल्यू यहां ए की वैल्यू छह मिली है तब बी की वैल्यू कितनी, आठ मिली है। अगर यहां पर देखिए ए की वैल्यू सात मिली है तो बी की वैल्यू कितनी है, नौ है। पहले ए लिखना है फिर बी लिखना है, देखो पहले ए है फिर बी है, वही तो क्रम करना है हमें। तो यहां पर इसी प्रकार और भी अभी यहां पर अवयव मिल जाएंगे, लेकिन हमें ज्यादा की जरूरत कहां है, हमें तो ये ढूंढना है कि दो कोमा चार अवयव आर में है या नहीं। तो आर में भैया दो कोमा चार यहां लिखा है, दो कोमा चार है ही नहीं, नहीं है। यहां देखिए तीन कोमा आठ, यहां तीन कोमा आठ है ही नहीं। यहां देखिए आर में तीन छह कोमा आठ है या नहीं, आर में छह कोमा आठ तो है भैया, ये देखो बिल्कुल पक्का हो गया काम, ठीक है। तो आपको क्या लिखना है, विकल्प नंबर थर्ड आपका सही है, ठीक है ना। समझ में आया कि आपको सबसे पहले ये आर ढूंढना है और आर में अगर ये वाले विकल्प जो दिए गए हैं वो कौन सा अवयव है, तो आपको सीधा दिख रहा है छह कॉमा आठ इसमें है, इसका मतलब इसका मतलब ये आपका थर्ड वाला विकल्प सही है। क्लियर हो गया। एकदम आसान प्रश्न होते हैं, थोड़े घुमा फिरा के पूछते हैं, आपको थोड़ी तसल्ली रख के काम करना है, कोई समस्या वाली बात नहीं। और इसके बाद ये हमने आपको जो तीन प्रश्न बताए बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है, इसलिए बहुत अच्छे से कंप्लीट करते जाएं। बहुत ज्यादा प्रश्न भी नहीं बताएंगे, ऐसा कर दें कि भाई पूरी एक्सरसाइज का एक्सरसाइज बता दें, नहीं बताएंगे, बिल्कुल चुने हुए प्रश्न है, एकदम सेलेक्टेड प्रश्न है, इनको आप अच्छे तरीके से कंप्लीट जरूर कर लें। और अब देखें क्वेश्चन नंबर चार। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार, चौथे प्रश्न में क्या कहा गया है, बहुत छोटे छोटे प्रश्न हैं, बहुत ज्यादा बड़े नहीं है। आप बहुत ध्यान से बस पढ़ते रहिए, लगातार पढ़ते रहिए, जो हम बताते हैं वो करते रहिए, आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। आप एकदम टेंशन फ्री रहिए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपकी तैयारी हम बढ़िया से कराएंगे, ये आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, कतई परेशान ना होइए, ठीक है। आपको 90 प्लस फाइव मार्क लेने हैं तो निश्चित रूप से आप हमसे जुड़े रहिए, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी, ठीक। तो चलिए यहां पर प्रश्न संख्या चार में लिखा है समुच्चय ए बराबर हमें दिया गया है, हम इसको समुच्चय को क्या मान लेते हैं, ए मान लेते हैं। तो ए बराबर दिया गया है वन कॉमा टू कॉमा थ्री। यहां पर एक संबंध जो दिया है आर बराबर, उसमें केवल और केवल एक अवयव है, उसमें लिखा है एक कॉमा दो, ये आपका केवल एक अवयव इसमें है। आपसे कहा गया है कि ये आर द्वारा परिभाषित संबंध आर है तो आर स्वतुल्य है, संक्रामक है, सममिति है या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बारी बारी से चेक कर लेना है, क्योंकि विकल्प है, आपको बहुत आराम से समझना है। क्या करना है, अगर हम स्वतुल्य के लिए चेक करते हैं तो क्या करते हैं पता ही है आपको, हमने देखना होता है कि एक कॉमा एक, यहां से देखिए एक कॉमा एक, दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन यदि आर में आता है तो हम कहेंगे स्वतुल्य है। तो यहां तो भैया एक कॉमा दो आ रहा है, ना तो एक कॉमा एक आ रहा है, ना दो कॉमा दो आ रहा है, ना तीन कॉमा तीन आ रहा है। तो यहां पर हम इसके लिए तो बिल्कुल क्रॉस करा ही देते हैं, स्वतुल्य नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। ठीक, बात आई समझ में कैसे हमने कर दिया। अब हम डिटेल नहीं लिख रहे, आपको समझा दिया हमने। एक कॉमा एक नहीं है, दो कॉमा दो आर में नहीं है, तीन कॉमा तीन भी आर में नहीं है, इसका मतलब ये स्वतुल्य नहीं है, काम खत्म। संक्रामक की बात करें, हमने आपको बताया कि एक का दो से संबंध होना चाहिए, दो का तीन से संबंध होना चाहिए, तब एक का देखो यहां पर एक दो तीन, एक कॉमा दो कॉमा तीन ये बिलोंग कर रहा है ए, ए में से ये तीन अवयव हैं, तो यहां पर होना क्या चाहिए, एक कॉमा दो ये आर में होना चाहिए, दो कॉमा तीन ये भी आर में होना चाहिए, दो कॉमा तीन ये भी आर में होना चाहिए, तब निश्चित रूप से एक कॉमा तीन यदि आर में है तो हम कहते हैं संक्रामक है। तो यहां से भाई ऐसा कुछ है ही नहीं, यहां तो तीन की बात ही नहीं कही गई, एक कॉमा दो, दो कॉमा तीन इसमें है ही नहीं, तो इसका मतलब ये हम कह सकते हैं कि संक्रामक भी नहीं है। क्या कहोगे, संक्रामक भी नहीं है। एक कॉमा दो इसमें है, दो कॉमा तीन इसमें है ही नहीं, एक कॉमा तीन इसमें है ही नहीं, अतः यहां लिखना है संक्रामक नहीं, संक्रामक नहीं। बोलो इसमें कोई समझने वाली बात, कोई खास बात नहीं है, बस समझ लो। यहां पर तीसरा स्टेप क्या है, सममिति। हमने आपको बताया कि एक कॉमा दो हो तो भैया दो कॉमा एक भी होना चाहिए, है ही नहीं, एक कॉमा दो है, दो कॉमा एक नहीं है, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ये तीसरा जो सममिति वाला ऑप्शन है वो भी गलत, मतलब सममिति भी नहीं है। तो क्या है, जब एक नहीं है, दूसरा भी सही नहीं है, तीसरा भी सही नहीं है, तो इसका मतलब इसमें से कोई नहीं सही। आपको विकल्प नंबर चौथा लिखना है।
ठीक है भैया, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो ये है क्वेश्चन नंबर पांचवा। इसमें लिखा है समुच्चय वन कॉमा टू कॉमा थ्री में संबंध आर बराबर one comma one, two comma two, three comma three, one comma two, two comma three द्वारा प्रदत्त संबंध है। तो प्रश्न में आपसे पूछा गया है कि ये सममिति है, स्वतुल्य है, संक्रामक है अथवा तुच्छ है। देखिए एक नया शब्द मिल गया, यहां पर लिखा है तुच्छ संबंध। एक तुच्छ संबंध तो अभी हमने आपको बताया नहीं, लेकिन तुच्छ संबंध से क्या मतलब है ये आपको समझना है। यहां पर जो संबंध ये दिया जाता है, ये संबंध, इसमें अगर ये संबंध रिक्त संबंध हो, क्या हो, ये संबंध आपका रिक्त संबंध अगर होता है तो इसको हम तुच्छ संबंध कहते हैं। या ये संबंध सार्वत्रिक संबंध हो तब भी इसको हम तुच्छ संबंध कहते हैं। तो सार्वत्रिक का मतलब तो जानते ही हो, अगर हम ए क्रॉस ए का मान निकालें और जो भी आपके ये युग्मन करके जो भी आपका आर का मान निकले तो ये पूरा का पूरा अगर हम लिख दें, पूरा का पूरा मतलब ए क्रॉस ए का पूरा मान लिख दें और उसको उससे अगर हम आर बनाएं तो उसको हम कहेंगे सार्वत्रिक, सार्वत्रिक रिलेशन कहेंगे, मतलब सार्वत्रिक संबंध कहेंगे। तो ऐसा अगर संबंध आता है तो उसको भी हम तुच्छ संबंध कहते हैं। तो यहां पर ये तो लग रहा है कि न तो आपका ये रिक्त संबंध है और ना ही आपका ये सार्वत्रिक संबंध है, तो इसलिए ये तो विकल्प आपका भैया बिल्कुल एकदम गलत हो गया है ना, ये नहीं लिखना है, छोड़ देना है। तो अब आपको बारी बारी से चेक करना है। देखो संबंध ए बराबर हम पहले तो समुच्चय लिख लेते हैं वन कॉमा टू कॉमा थ्री, और इसके बाद में जो संबंध दिया गया है उसको लिखते हैं वन कॉमा वन, और ये है टू कॉमा टू, और इसके बाद है थ्री कॉमा थ्री, और इसके बाद है वन कॉमा टू, और फिर इसके बाद है टू कॉमा थ्री। तो आपको चेक करना है कि भैया सममिति है या नहीं। हमने आपको क्या बताया कि उल्टा पुल्टा करके देख लिया करो, अगर मिलता है इसमें तो समझो सममिति है। तो देखो एक का एक कॉमा एक लिखा है तो इसका उल्टा करेंगे तो अभी एक कॉमा एक आएगा, इसका मतलब ये तो ठीक है। यहां पे आ जाओ दो कॉमा दो, दो कॉमा दो का उल्टा पुल्टा करो यही मिलेगा, इसका मतलब ये भी ठीक है। तीन कॉमा तीन का उल्टा पुल्टा करो यही मिलेगा, इसका मतलब ये भी ठीक है। एक कॉमा दो लिखा है लेकिन दो कॉमा एक नहीं है, बात बिगड़ गई भाई, बिगड़ गई ना। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये आपका सममिति नहीं है, बस इसने बिगाड़ दी बात, ठीक। अब आगे आप चेक करो ना करो इससे क्या मतलब है, इसका मतलब सममित तो है ही नहीं, काम खत्म। स्वतुल्य चेक कर लेते हैं। स्वतुल्य हमने क्या बताया, ये आपका जो ए एक दो तीन दिया गया है, एक से एक का संबंध होना चाहिए, दो से दो का होना चाहिए, तीन से तीन का संबंध होना चाहिए। यदि ये आर में आता है तो समझो स्वतुल्य है, अन्यथा नहीं है। तो एक का देखो एक कॉमा एक आता है, दो कॉमा दो भी आता है, तीन कॉमा तीन भी आता है, आता है ना। इसका मतलब इसके सारे एलिमेंटों का यहां पर युग्मन हो रहा है, तो इसके में हम कह सकते हैं कि ये आपका स्वतुल्य संबंध ही होगा, ये विकल्प सही है, ठीक। संक्रामक भी नहीं होगा क्योंकि एक तो निकला है, एक ही तो निकलेगा। चेक करके देख लेते हैं संक्रामक है या नहीं।
क्योंकि हमने बताया कि एक कॉमा दो कॉमा तीन ये तो ये तो देखो प्रश्न में यहाँ पर दिए गए हैं कि ये अवयव काहे के हैं, ए के अवयव हैं, तो इसका मतलब एक से दो का संबंध, देखो एक कॉमा दो ये बिलोंग कर रहा है आर में, देखो एक कॉमा दो इसमें कहीं है, ये है ना एक कॉमा दो, फिर इसके बाद दो कॉमा तीन, दो कॉमा तीन, दो कॉमा तीन ये भी देखो आर में बिलोंग कर रहा है क्योंकि दो कॉमा तीन भी आर में है। अब, अब अगर ये देखो एक कॉमा एक कॉमा तीन अगर ये यहां पर मिल जाए तो ये संक्रामक होगा, तो एक कॉमा तीन भैया यहां से यहां तक पूरे में कहीं है ही नहीं, इसका मतलब ये संक्रामक नहीं है। आपका केवल विकल्प नंबर सेकंड सही है, मानी स्वतुल्य होगा। क्लियर हो गया, ठीक है। बहुत आर, आराम आराम से चेक करोगे और आराम से लगाना थोड़ी है, बस आराम से बस चेक करना होता है, छोटे सवाल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अब आ जाओ भैया क्वेश्चन नंबर छठवें पे। देखो यहां पर लिखा हुआ है, जांच कीजिए कि क्या समुच्चय one comma two comma three comma four comma five comma six में आर बराबर ए कॉमा बी जहां बी बराबर ए प्लस वन है द्वारा परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य है, सममिति है तथा संक्रामक है। ये हमें चेक करके दिखाना है। देखो लिखा है जांच कीजिए, जांच करिए कि ये स्वतुल्य है, सममिति है, संक्रामक है, है या नहीं। ऐसा नहीं कहा गया प्रूफ करिए, प्रूफ नहीं, जांच करके हमें बताना है कि ये सममिति है, स्वतुल्य है या संक्रामक है या है या नहीं है। तो सबसे पहले हमें जो समुच्चय दिया जाता है उसको हम ए बराबर लिख लेते हैं और ए बराबर है one comma two comma three comma four comma five comma six. बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझे। यहां पर देखो ए का मान हमें दिया गया है, साथ ही साथ जो रिलेशन है ए का वो हमें दिया गया है A comma B such that B equal to में ए प्लस वन। यहां से सबसे पहले हम आर को यहां से ज्ञात कर लेते हैं, आर बराबर है क्या, देखो ये दिया गया है, इसके अनुसार हमें आर का मान ज्ञात करना है। देखो ए कॉमा बी मतलब यहां पर ए की वैल्यू लिखनी है, यहां पर बी की वैल्यू लिखनी है, और ए है क्या, ए देखो बी बराबर दिया है ए प्लस वन। अगर हम जैसे ए की वैल्यू कहां से रखेंगे, ए में से, मतलब जो समुच्चय ए है उसमें से हम ए बराबर यदि एक लिख दें, तो ध्यान दें यहां लिखा है बी बराबर ए प्लस वन, तो यहां से अगर हम ए की वैल्यू एक लिख दें तो एक प्लस एक बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी, ठीक है ना। तो जब ए की वैल्यू हमने एक लिखी है तो बी की वैल्यू हमें कितनी मिली, ए की वैल्यू एक तो बी की वैल्यू हमें यहां दो मिल गई, ठीक है। इसी प्रकार बिल्कुल अगर हम यहां पर बी ए की वैल्यू अब दो रख दें तो बी की वैल्यू तीन मिल जाएगी, तो यहां हम लिख सकते हैं दो कॉमा तीन, कितना लिख सकते हैं दो कॉमा तीन, समझ रहे हो। यहां पर कुल मिला के ऐसे कह सकते हैं जो ए का मान है जो बी का मान है, जो बी का मान है वो ए से एक अधिक है, ऐसे समझो आप, ठीक। यदि हम ए का मान एक लिख दें तो बी का मान दो लिखना है, और यदि हम बी का मान ए का मान दो लिख दें तो बी का मान तीन लिखना है। बिल्कुल ठीक इसी प्रकार से आगे चलते जाओ, दो लिखें तो यहां पर सॉरी तीन लिख दें तो चार मिलेगा बी का मान, चार लिख दें, और यहां चार लिख दें तो पांच मिल जाएगा, और यदि पांच लिख दें तो छह मिल जाएगा। देखो ऐसा नहीं है कि आंखें बंद करें जड़ा जड़ मचाओ, वो भी नहीं करना। क्यों? क्योंकि अगर तुमने ये छह, छह लिख दिया, ए का मान कितना छह लिख दिया, तो बी का मान तो सात मिलेगा, और सात तो इसमें है ही नहीं। ए और बी दोनों ही कहां से लेने हैं, ए से लेने हैं, दोनों ही यहां से मिलना चाहिए, ये भी कंफर्म बात है। तो यहां पर केवल बी की वैल्यू, यहां पर ए की वैल्यू हम पांच रख दें तो बी की वैल्यू छह मिलेगी, बस यहीं तक आपका रिलेशन रहेगा ये। आगे अगर आपने यहां पर छह रख दिया, बी ए का मान छह लिख दिया तो छह और एक सात, मतलब बी बराबर सात हो जाएगा। तो यहां पर अगर हम सात रख देंगे, सात इसमें है ही नहीं, इसका मतलब ये हमें नहीं रखना है। तो रिलेशन तो हमारा ये देखो बन गया। अब इसको चेक कर लेते हैं, पुरानी बात हो गई। यहां सबसे पहले हम स्वतुल्य चेक करें। स्वतुल्य आप जानते हो कैसे करते हैं हम चेक, हमने बताया कि आपको क्या करना होता है, एक से एक का संबंध। देखो यहां पर जो भी अभी अब ये दिए गए हैं उसी का उसी से संबंध हमें अगर मिलता है आर में तो निश्चित रूप से ये संबंध आपका स्वतुल्य हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो देखो एक कॉमा एक मिलना चाहिए, यहां है, है ही नहीं भाई। मतलब हम इसको ऐसे लिख दें कि जो एक है वो कहां पर है, ए में है, लेकिन एक कॉमा एक यहां पर देखो आर में है ही नहीं, नहीं है ना, तो हम कह सकते हैं स्वतुल्य नहीं है, अतः आर स्वतुल्य नहीं है। बोलो भाई, आई समझ में बात? एक बार फिर से बताएं, हमने आपको बताया कि जो एक है, ये देखो एक, ये कहां है, ए में है ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि एक कोमा एक कहां आना चाहिए, इस आर में आना चाहिए। तो एक कोमा आर इसमें है ही नहीं, देखो एक कोमा एक इसमें है नहीं है ना, तो इसका मतलब निश्चित रूप से हम कह सकते हैं एक ही को चेक करने से हमें पता चल गया कि स्वतुल्य तो है ही नहीं, काम खत्म। इसके बाद दूसरी बात देखो, हमें चेक करनी है सममिति, यहां लिख देते हैं सममिति। तो सममिति के लिए क्या बताया हमने, हमने आपको बताया कि जो अब आपको यहां नहीं देखना है, अब आपको रिलेशन देखना है, और रिलेशन में जो भी रिलेशन लिखा हुआ है उसका उल्टा पुल्टा अगर उसी में मिलता है तो समझो आपका सममिति अदरवाइज नहीं है। जैसे एक कॉमा दो लिखा है तो दो कॉमा एक इसमें मिलना चाहिए निश्चित रूप से। तो यहां पर देखिए लिखा है एक कॉमा दो ये बिलोंग कर रहा है आर को, लेकिन दो कॉमा एक बिलोंग नहीं कर रहा है आर को, तो इसका मतलब ये हो गया सीधा सीधा के ये आपका सममिति नहीं है। अतः लिखना है आर सममिति नहीं है। बोलो भाई इसमें कोई डाउट नहीं है ना। इसके बाद संक्रामक की बात करते हैं, यहां लिख दें आप संक्रामक चेक करें।
तो संक्रामक में क्या चेक करते हैं आपको पता ही है। जैसे हम मान लें कि जो ए में अवयव दिए गए हैं उन अवयवों को ले लें थोड़ी देर के लिए, हम एक दो तीन, तीन अवयव ले लिए, क्या ले लिए, तीन, और ये कहां पर हैं, ए में है। तो इसका मतलब एक से दो का संबंध होना चाहिए, दो का तीन से संबंध होना चाहिए, तो एक का तीन से संबंध है, तो ये आपका हम क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, तो हम ये कहेंगे कि आर जो संबंध है वो आपका संक्रामक है। तो यहां देखिए एक का दो से लिखा है, दो का तीन से लिखा है, तीन का एक से अगर कहीं लिखा है तो बताओ भाई, नहीं लिखा ना, तो इसका मतलब क्या होगा, ये संक्रामक नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ, देखो आपको लिखना है चूंकि एक कॉमा दो बिलोंग टू एक कॉमा दो, एक कॉमा दो बिलोंग टू आर और दो कॉमा तीन बिलोंग टू आर, लेकिन एक कॉमा दो, एक कॉमा दो, एक कॉमा दो, दो does not belong to R, एक कॉमा दो इसमें कहीं है ही नहीं, नहीं है ना। एक कॉमा दो बिलोंग टू आर, दो कॉमा दो कॉमा तीन बिलोंग टू आर, तो एक कॉमा तीन बिलोंग टू आर, क्या चाहिए हमें, एक कॉमा तीन बिलोंग टू आर, तो एक कॉमा तीन, एक कॉमा तीन यहां से यहां तक कहीं भी चेक करो मिलेगा नहीं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये संबंध कैसा है, संक्रामक भी नहीं है। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये तो न तो ये स्वतुल्य है, ना ये सममिति है और ना ही ये संक्रामक है, ये आपके तीनों इकट्ठा हो गए। क्लियर बात? तो आपको क्या करना है, न तो आपको आंसर में क्या लिखना है कि दिया गया संबंध न तो स्वतुल्य है, न सममिति है, न संक्रामक। क्लियर, कोई डाउट नहीं। नेक्स्ट देखते हैं, अगला प्रश्न देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है। क्या लिखा है, दिखाइए कि धन पूर्णांकों के समुच्चय में विभाज्यता संबंध स्वतुल्य कॉमा संक्रामक है किंतु सममिति नहीं है। हमें क्या करना है, धन पूर्णांकों का एक कोई समुच्चय दिया गया है, तो मान लेते हैं कि कोई समुच्चय ए है, वो है क्या, धन पूर्णांकों का समुच्चय, और पता ही है धन पूर्णांकों का समुच्चय कैसे लिखते हैं, one comma two comma three comma dot dot, यही तो होता है धन पूर्णांकों का समुच्चय। तो यहां पर हमें क्या प्रूव करके दिखाना है, अब आप ये कह सकते हो कि आर क्या है, भैया आर हम लिखने में थोड़ी दिक्कत होगी क्योंकि हम कितना कितना लिखेंगे इसमें, तो बहुत संख्याएं है ना। यहां पर हमसे सवाल में यह पूछा गया है कि जो समुच्चय एन है, जो मतलब धन पूर्णांकों का जो समुच्चय है, उसमें विभाज्यता संबंध स्वतुल्य है या नहीं। तो सबसे पहले हम स्वतुल्य चेक कर लेते हैं। स्वतुल्य आपको पता है स्वतुल्य क्या होता है, हमने आपको जो गणितीय भाषा में डेफिनेशन बताई उसकी इस प्रकार बताई, A comma A, A comma A belong to R for all A belong to A, यही तो बताया। क्या मतलब इसका है, मतलब इसका यह है कि समुच्चय ए में ए एक अवयव है, मतलब एक कॉमा दो कॉमा तीन कॉमा चार ये सारे अवयव कहां के हैं, ए समुच्चय के अवयव हैं। तो यहां पर देखिए अगर हम आपसे बात करें ए, अगर हम ए बराबर एक रख दें तो एक कॉमा एक, एक कॉमा एक बिलोंग टू आर, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ये आर संबंध है क्या? विभाज्यता संबंध है। ये आर बराबर है क्या? आर बराबर विभाज्यता संबंध है, मतलब सीधा सीधा कि एक से एक विभाजित हो सकता है, पक्की बात है। इसी प्रकार अगर हम ए की वैल्यू दो लिख दें तो दो कॉमा दो हो जाएगा, दो भी दो से विभाजित हो सकता है। मतलब जितने भी धन पूर्णांक होते हैं वो स्वयं से विभाजित हो जाते हैं, पक्की बात है। आपको ज्यादा कुछ ना लिखना हो तो कोई समस्या वाली बात नहीं, कुछ भी मत लिखो। यहां लिख दें चूंकि धन पूर्णांक, प्रत्येक धन पूर्णांक ऐसे लिख दें, चूंकि प्रत्येक धन पूर्णांक, चूंकि प्रत्येक धन पूर्णांक स्वयं से विभाजित होता है, स्वयं से विभाजित होता है, अतः धन पूर्णांक जो विभाज्यता संबंध है ऐसे लिख दें, अतः जो, अतः विभाज्यता संबंध, अतः विभाज्यता संबंध, विभाज्यता संबंध स्वतुल्य होगा, स्वतुल्य है, ऐसे लिख दें, ठीक है। तो अब आप ये बताओ कि यहां पर कोई समस्या तो नहीं लगी? देखो इसमें सीधा सीधा कहा गया है कि ये जो धन पूर्णांक हैं वो सभी आपस में विभाजित, जो वो एक से एक विभाजित हो जाएगा, दो से दो विभाजित हो जाएगा, स्वयं से सभी विभाजित हो जाते हैं। तो अगर स्वयं से विभाजित हो, देखो ए कोमा ए जी, ये कौन सा संबंध है? ये विभाज्यता संबंध, प्रश्न कह रहा है ये विभाज्यता संबंध है, मतलब कुल मिला के जो संख्या आपको यहां पर रखनी है वही यहां रखनी है। तो एक कोमा एक दो विभाजित हो जाएगा, दो कोमा दो भी विभाजित हो जाएगा, तीन कोमा तीन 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 से विभाजित हो जाएगा, चार कोमा चार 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 से विभाजित हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं प्रत्येक धन पूर्णांक स्वयं से विभाजित होता है, अतः जो विभाज्यता संबंध है वो क्या है? स्वतुल्य, सीधी बात। इसके बाद स्वतुल्य के बाद बात करते हैं, यहां पर दूसरा यहां पर दिया है संक्रामक। क्या दिया है? संक्रामक। इसको चेक करेंगे। देखो संक्रामक को कैसे चेक करेंगे, यहां पर कोई हम तीन पूर्णांक मान लें, अगर हम उदाहरण के तौर पे मान लें A comma B comma C, कोई धन तीन धन पूर्णांक हैं, ये कहां से हैं? ए में से। ए में से कोई हमने धन पूर्णांक तीन मान लिए, A comma B comma C. अब आपसे हम ये कहना चाह रहे हैं कि A comma B, A comma B belong to R, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ए बी को विभाजित कर रहा है, ए बी को विभाजित कर रहा है। और इसी प्रकार देखो B comma B comma C belong to R, मतलब बी सी को भी विभाजित कर रहा है। तब A comma A comma C belong to R, तब A comma C belong to R मतलब ए कोमा सी को विभाजित करेगा। यहां हिंदी में बिल्कुल एकदम भाषा शुद्ध भाषा लिख दें, लिख दें यदि ए बी को विभाजित करता है, विभाजित करता है तथा बी सी को विभाजित करता है, ए बी को विभाजित करता है, बी सी को विभाजित करता है, तब ए सी को सी को भी विभाजित करेगा, को भी विभाजित करेगा। देखिए अगर यहां से समझ में ना आता हो, एक उदाहरण ले लो, छोटा सा उदाहरण ले लो। जैसे मान लेते हैं कि कोई आपके पास संख्या है दो, दो संख्या चार को विभाजित करेगी, पक्की बात है। तो दो कॉमा चार, ये क्या हो गया, दो कॉमा चार बिलोंग टू are, मतलब दो चार से विभाजित करेगी। चलो शुद्ध भाषा ही में लिख लो आप, क्या लिख दो, यहां लिख दें दो चार को विभाजित, दो चार को विभाजित करती है, चार छह को विभाजित करती है, चार छह को विभाजित करती है। तो बताओ भैया, अगर दो चार को विभाजित करती है, चार छह को विभाजित करती है, तो दो छह को विभाजित करेगी या नहीं? तो दो छह को विभाजित करेगी, पक्की बात है, इसमें कोई डाउट तो नहीं है भैया। छह को ये दो विभाजित कर जाएगी, मतलब अगर दो चार को विभाजित करे, चार छह को विभाजित करे, तो निश्चित रूप से दो छह को विभाजित कर जाएगी। तो हम यहां ये कह सकते हैं कि ये आपका विभाज्यता संबंध बिल्कुल आपका कैसा संबंध है, संक्रामक संबंध है। ठीक है, ए बी को विभाजित करता है, बी सी को विभाजित करता है, तो सी ए को भी विभाजित करेगा। It means ये आपका जो संबंध आर है वो कैसा संबंध है, संक्रामक संबंध। ठीक, तो जो विभाज्यता संबंध है वो आपका संक्रामक संबंध हो जाएगा। इसके बाद एक बात और पूछी गई है कि सममिति है या नहीं। अब ये तो बहुत मोटी सी बात है, अगर हम आपसे ये कहें कि ए बी को विभाजित करता है तो बी ए को विभाजित नहीं करेगा, सीधी सीधी बात है। अगर हम ये कहें दो चार को विभाजित करता है तो क्या चार दो को विभाजित करेगा? नहीं करेगा, सीधी बात है। तो यहां पर आपको क्या लिखना है, तीसरा पॉइंट, इसको तीसरा पॉइंट पर लिख दें सममिति। सममिति कैसे चेक करोगे आप, यहां लिख दें यदि ए बी को विभाजित करता है, को विभाजित को विभाजित करता है, तब बी ए को विभाजित नहीं करेगा, विभाजित नहीं करेगा। अगर ऐसे समझ में ना आए तो वही उदाहरण ले लो। एग्जाम्पल कैसे लिखोगे, दो चार को विभाजित करता है, दो चार को विभाजित करता है, तब चार दो को विभाजित नहीं करेगा, को विभाजित नहीं करेगा। इसका मतलब ये क्या हो गया? इसका मतलब ये सममिति नहीं है, सिमेट्रिक नहीं है। अतः विभाज्यता संबंध, अतः विभाज्यता पूर्णांकों का जो विभाज्यता संबंध, इसमें ये भी शर्त है ना, अतः पूर्णांकों का जो विभाज्यता संबंध है, अतः पूर्णांकों का, पूर्णांकों का विभाज्यता संबंध, विभाज्यता संबंध सममिति नहीं है, सममिति नहीं है। बताओ भाई, इसमें भी कोई डाउट? क्लियर हो गया? फिर एक बार समझें, स्वतुल्य के लिए क्या करना है आपको, प्रत्येक जो भी आपके पूर्णांक होते हैं वो स्वयं से विभाजित हो जाते हैं। तो इसका मतलब निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि ये स्वतुल्य होगा, एक एक से विभाजित होगा, दो दो से विभाजित होगा, मतलब जितने भी धन पूर्णांक है वो स्वयं से विभाजित हो जाते हैं। तो ये विभाज्यता संबंध क्या हो गया? स्वतुल्य हो गया। तो इसी प्रकार देखो संक्रामक की बात करें, संक्रामक में कोई धन पूर्णांक हम ए बी सी तीन माने, ये कहां से हैं? ए में से हैं, और A comma B, A comma B belong to R, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है ए बी से विभाजित होता है। भाई विभाजित ही संबंध तो है यहां पर। इसी प्रकार बी सी को विभाजित करता है, मानी बी कोमा सी भी आर को बिलोंग कर रहा है, संबंध है एक। इस तब तब होगा ये कि ए कोमा सी भी आर को बिलोंग करता है। एक एग्जाम्पल के तौर पे हमने आपको ये बताया, ये भाषा तो वही लिखी है, एग्जाम्पल इस, इसको ये समझ लें, यहां लिख दें एग्जाम्पल। दो चार को विभाजित करता है तो चार छह को विभाजित करता है। अगर दो चार को विभाजित करे, चार छह को विभाजित करे, तो निश्चित रूप से दो जो होगा वो छह को विभाजित करेगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो विभाज्यता संबंध है, पूर्णांकों का विभाज्यता संबंध है, वो आपका कैसा संबंध है? संक्रामक है। लेकिन सममिति नहीं है। कैसे नहीं है कि ए बी को अगर विभाजित करता है तो बी ए को विभाजित नहीं करेगा, साफ सीधी बात है। उदाहरण, दो चार को विभाजित करता है तो चार दो को विभाजित नहीं करेगा। इसका मतलब जब उल्टा पुल्टा हमने बताया एक समान ना हो तो समझो सममिति नहीं है। तो क्या करना है, यहां लिख देना है कि जो धन पूर्णांकों का विभाज्यता नियम है वो संबंध सममिति नहीं होगा। क्लियर, कोई डाउट नहीं। देखिए बहुत ध्यान से सवालों को समझें, यहां पर थ्योरेटिकल मामला होता है, ठीक, आराम आराम से समझना है और समझने के बाद फिर आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो और नोट भी करते जाइए भैया। और हमने जैसा कि बताया कि जो हम पढ़ा रहे बहुत ज्यादा, हमने बताया कि पूरे एकदम चैप्टर बाई चैप्टर तो हिसाब नहीं है, मतलब चैप्टर बाई चैप्टर हिसाब है, लेकिन हमने आपको पूरा पूरा सब कुछ तो नहीं पढ़ा है, सब कुछ तो जो पढ़ा है वो पढ़ चुका है, ठीक। अब आपको बिल्कुल एकदम सॉलिड हलवा माल मिल रहा है, पी लो बस, सेहत बन जाएगी, बढ़िया एकदम सेहत बन जाएगी, कतई चिंता मत करें, बस हमारे ऊपर छोड़ दीजिए सारी समस्या, आप केवल पढ़ते रहिए, बस हो जाएगा काम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यह है क्वेश्चन नंबर आठवां। देखिए लिखा है, सिद्ध कीजिए कि धन पूर्णांकों के समुच्चय एन में परिभाषित संबंध आर बराबर X कॉमा वाई, जहां x माइनस वाई तीन से विभाज्य है, जहां x comma y belong to N एक तुल्यता संबंध स्थापित करता है, हमें ये बताना है। तुल्यता संबंध का मतलब क्या है? तुल्यता संबंध से मतलब यह है कि जो अभी हमने आपको तीन संबंध बताए, सबसे पहले स्वतुल्य और इसके बाद सममिति और लास्ट में संक्रामक। ये तीनों संबंध अगर जिस संबंध में स्थापित हो जाते हैं तो ऐसे संबंध को क्या कहते हैं? तुल्यता संबंध कहते हैं। तो यहां पर हमें तीनों संबंधों को प्रूव करना है और यदि ये तीनों संबंध स्थापित हो जाएं तब लिख देंगे कि संबंध आर जो है वो कैसा है, तुल्यता संबंध रखता है। तो यहां पर सबसे पहले हमें देखो जो दिया गया है वो दिया क्या गया है, धन पूर्णांकों का कोई समुच्चय है, मानी आ, ए जो है वो क्या है, एन है, एन मानी वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। एन बराबर क्या है, एन बराबर है आपका वन कॉमा टू कॉमा थ्री इस तरीके से, ठीक है। ये तो आपका हो गया ए, ये दिया गया कोई समुच्चय है। उसमें आपसे प्रश्न में कहा गया है कि जो संबंध आर है वो आर बराबर दिया गया है एक्स कॉमा वाई, जहां एक्स माइनस वाई क्या है, तीन से विभाज्य। क्या संबंध है, एक्स माइनस वाई तीन से विभाज्य है। बहुत ध्यान से समझें, जहां एक्स और वाई कहां से लेना है, एक्स वाई दोनों ही एन से लेने हैं, ठीक है। और ये संबंध आपको तुल्यता संबंध स्थापित करना है। तो यहां से आप बहुत ध्यान से समझें, आपको सबसे पहले चेक करना है स्वतुल्य। क्या करना है, स्वतुल्य। तो स्वतुल्य के लिए तो आप जानते हो भैया, क्या जानते हो, आपको पहले तो वो कंडीशन लिखनी है जो वास्तव में प्रश्न में जो हम हमने आपको गणितीय भाषा में जो बात बताई है उसको यहां लिख लेते हैं। पहले A comma A belong to R for all A belong to A. A कहां से लेना है, ए यहां से लेना है, ए में से, ठीक है। और A comma A belong to R मतलब कुल मिला के हम ये कहना चाह रहे हैं कि अगर यहां से हम कोई भी एक, एक दो तीन चार कोई भी एक पूर्णांक लें, उस पूर्णांक से उसी को घटा दें तो निश्चित रूप से शून्य आएगा और शून्य संख्या तीन से विभाजित हो जाती है। यहां पर हम इस प्रकार इसको लिख सकते हैं, देखें ध्यान से, यहां पर एक अगर हम यहां पर मान लेते हैं x की वैल्यू हम कितनी लिख दें, एक मान लेते हैं, तो एक माइनस एक लिख दें और एक माइनस एक बराबर क्या हो जाएगा, जीरो, जो तीन से विभाज्य है, जो तीन से विभाजित है। इसी प्रकार अगर कोई दूसरा भी पूर्णांक लिया जा सकता है, हम अगर देखो ध्यान दें, ये तुम्हारा जो a है वो कहां से हमने लिया है, a बिलोंग टू कहां से, a बिलोंग टू a, ठीक, मतलब एक बिलोंग टू कहां से, a से, मतलब एक जो हमने लिया वो कहां से लिया है, एक यहां से लिया है समुच्चय से, और उसमें हमें क्या करना है, संबंध स्थापित करना है। x माइनस वाई बराबर तीन दिया गया है तो एक में से एक घटाओगे जीरो बचेगा जो तीन से विभाजित हो जाता है। तो इसका मतलब निश्चित रूप से कह सकते हैं कि ये संबंध आपका कैसा है, स्वतुल्य है।
स्वतुल्य संबंध है। तो एक तो बात हमारी प्रूफ हो गई स्वतुल्य है। इसके बाद बात आती है संक्रामक पर, तो सं, सॉरी, इसके बाद बात आती है आपकी सममिति, सममिति संबंध। तो सममिति संबंध क्या होता है हमने बताया। एक बात याद रखिए सममिति के लिए, क्या उल्टा पुल्टा एक समान, सीधी सीधी बात है। मतलब बात यह कि जैसे हम आपको यही बात बताएं कि जैसे x माइनस वाई इस प्रश्न में दिया है तीन से विभाज्य, क्या दिया गया है, x माइनस वाई तीन से विभाज्य। अगर यही बात बनी रहने दें, क्योंकि सवाल में भी दिया गया है कि n कहां से लिया है, x कोमा वाई से, मतलब x कोमा वाई कहां से लिया है, n से लिया है, तो कोई बात नहीं, अगर हम x कोमा वाई यही x कोमा वाई बने रहने दें, तो सवाल के अनुसार x माइनस वाई तीन से विभाजित है। आप ये बताओ कि y माइनस एक्स का से विभाजित हो जाएगा, y माइनस एक्स बराबर क्या हम ऐसे नहीं लिख सकते, y माइनस एक्स बराबर minus of x minus y ऐसे लिख सकते। तो अगर x माइनस वाई तीन से विभाजित है तो y माइनस एक्स अर्थात माइनस एक्स माइनस वाई भी तीन से विभाजित होगा, तीन से विभाजित होगा। बोलो होगा कि नहीं, इसमें भी कोई डाउट है? अगर हम जैसे आपको एक बिल्कुल एकदम सीधा सीधा कोई एक मोटा सा उदाहरण बताएं कि x और y की कोई वैल्यू इसमें से ले लें, हम ऐसी वैल्यू लें जिससे इसको घटाने से ऐसी संख्या मिले जो तीन से विभाजित हो जाए। मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए x की वैल्यू हम चार रख दें, y की वैल्यू हम एक लिख दें, तो यहां पर घटाने से अंतर कितना मिलेगा, तीन, और तीन संख्या तीन से विभाजित है, पक्की बात, ठीक है। ये तीन संख्या जो मिली वो काय से विभाजित है, तीन से विभाजित है। अगर इसकी हम उल्टी कर दें, हम ऐसा लिखना चाहें एक कोमा एक माइनस चार, तो एक माइनस चार बराबर कितना हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा, और माइनस तीन संख्या भी तीन से डिवाइड हो जाएगी, माइनस एक बार हो जाएगी ना। तो यहां पर हम कह सकते हैं कि a minus b x minus y तीन से विभाजित है, तो y माइनस एक्स भी तीन से विभाजित हो जाएगी, पक्की बात है। तो अब आप ये बताओ कि जो हमने बताया कि आपको अगर उल्टा पुल्टा करके एक ही बात मिल जाए तो क्या होता है, समित संबंध होता है। तो x माइनस वाई तीन से विभाजित है तो y माइनस एक्स भी तीन से विभाजित है। अतः हम कह सकते हैं, अतः संबंध आर जो है वो कैसा है, सममिति संबंध है, सममिति संबंध है। बोलो भाई कोई डाउट है, है? ठीक है ना। इसके बाद एक तीसरी बात आती है। तीसरी बात हमने आपको बताई संक्रामक चेक करना। संक्रामक के लिए क्या मान लें, तीन राशियां मान लें, यहां पर एक्स वाई जेड हम ले लेते हैं, यहां पर संक्रामक लिख दें। संक्रामक के लिए हम मान लेते हैं कि कोई धन पूर्णांक तीन है, x comma y comma z, ये कहां से लिए हमने, x comma y comma z ये लिए हमने ए से, ठीक है। अब आपको ये देखो दिया गया है कि x माइनस वाई तीन से विभाजित है, x माइनस वाई तीन से विभाजित है, तो x माइनस वाई तीन से विभाजित है, यहां लिख देते हैं y माइनस जेड तीन से विभाजित है, तीन से विभाजित है। अगर यहां से x माइनस वाई तीन से विभाजित है, y माइनस जेड तीन से विभाजित है, तो आप ये बताओ कि जैसे कोई दो राशियां हैं, अगर वे दोनों राशियां किसी एक राशि से विभाजित हो रही हैं तो उनका योगफल भी उसी राशि से विभाजित होना चाहिए। तो को करके देखें, यहां पर x माइनस वाई प्लस कर दें y माइनस जेड और इन दोनों को जोड़ दें तो जोड़ बताओ कितना हो जाएगा, इनका जोड़ हो जाएगा y से y तो कैंसिल हो जाएगा, x माइनस वाई हो जाएगा, x माइनस जेड हो जाएगा, x माइनस जेड भी तीन से विभाजित होगा, x माइनस वाई भी तीन से विभाजित होगा, विभाजित होगा। तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब सीधा सीधा जो हमने बताया कि अगर यहां से देखिए, अगर हम ऐसे लिख दें गणितीय भाषा में x related to y, x related to y और y related to z, then हम इसके बाद हम ये भी कह सकते हैं कि देखो यहां से क्या कह सकते हैं, x रिलेटेड टू z। तो x रिलेटेड टू z है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आपका संबंध r जो है, अतः r जो संबंध है वो कैसा संबंध है, संक्रामक है, संक्रामक है। ठीक है भैया, तो इस तरीके से यहां से हमने सिद्ध करके बताया आपको कि ये आपका जो आर है वो कैसा संबंध है, स्वतुल्य है। आपका संबंध आर है वो कैसा संबंध है, सममिति है। और आपका संबंध आर है वो कैसा संबंध है, संक्रामक है। मतलब जहां पर तीनों संबंध स्थापित होते हैं तो ऐसे संबंध को क्या कहते हैं, तुल्यता संबंध कहते हैं। आपको लिखना है क्योंकि संबंध आर स्वतुल्य है, सममिति है और संक्रामक है, अतः यहां पर ये तीनों संबंध स्थापित हो रहे हैं, इसलिए संबंध आर तुल्यता संबंध है। इतना नीचे लिख सकते हो। यहां पर आपको फाइनल आंसर में क्या लिखना है, एक बार फिर से समझें। आपको लिखना है कि आर स्वतुल्य है, आर सममिति है तथा आर संक्रामक है, अतः संबंध आर जो हो है वो तुल्यता संबंध स्थापित करता है। ठीक, क्लियर। तो इस तरीके से ये आपका हो गया एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। ये आपका प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। ठीक है, ये ऐसे माने कि आपको पांच नंबर दिला देगा पक्का। ठीक, पक्का का मतलब सौ परसेंट की मोहर तो हम इसलिए नहीं लगाएंगे, नहीं तो आप हमसे क्लेम कर देंगे कि सर आपने तो सौ परसेंट की बात करी थी, लेकिन हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि आएगा प्रश्न। ठीक है, ये या इसके तरीके का कोई मिला जुला। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये है क्वेश्चन नंबर नौमा। दिखाइए कि किसी तल में स्थित सभी रेखाओं के समुच्चय में संबंध आर संबंध के समांतर तुल्यता संबंध है, ऐसा हमसे पूछा गया है। तो सीधी सीधी सी बात यह है कि यहां पर एक तो हमें समुच्चय दिया गया है, वो समुच्चय क्या है कि जो भी तल में रेखाएं वो सभी एक समुच्चय के रूप में रख दी गई हैं। तो यहां लिख देते हैं जो समुच्चय दिया जाता है उसको क्या नाम देते हैं, ए दे देते हैं। तो यहां ए बराबर हम लिख दें तल में, तल में स्थित सभी रेखाएं, इसको यहां पर इस तरीके से लिख लें। ये क्या है आपका ए है, तल में स्थित सभी रेखाएं, इसमें यहां पर अगर हम लिख दें तो इसको हम समुच्चय ए लिख देंगे। और यहां पर एक संबंध भी दिया गया है, क्या दिया गया है, इन रेखाओं में संबंध के समांतर हमें एक संबंध दिया गया है, आर बराबर क्या लिख दें, रेखाओं, रेखाओं में संबंध के समांतर, क्या लिख दें, के समांतर, मतलब रेखाओं के समांतर, ये हमारा एक संबंध है के समांतर, यहां पर इन्वर्टेड कॉमा में यूं ऐसे लिख, ठीक है। इसके बाद अब आपको करना क्या है, ये हमें तुल्यता संबंध स्थापित करना है कि ये आर जो है वो तुल्यता संबंध रखता है। तो इसका मतलब सबसे पहले हमें क्या करना है, स्वतुल्य, स्वतुल्य। तो स्वतुल्य कैसे करोगे, देखो बहुत ध्यान से समझना है। स्वतुल्य कैसे करोगे, अगर हम ये माने कि समतल में स्थित सभी रेखाएं, उनमें से एक रेखा कोई एक्स मान लें, क्या मान लें, एक्स। जैसे हम ये मान लें कि कोई एक एक्स रेखा है, तो इस एक्स रेखा के समांतर, मतलब इसी रेखा के समांतर कोई भी रेखा अपनी रेखा जो होती है उसी के तो समांतर होती है, वो तो पक्की बात है। कोई भी रेखा अगर एक्स है तो वह रेखा एक्स के समांतर होगी, पक्की है ना। मान लेते हैं, माना रेखा एक्स है तो यह एक्स के समांतर होगी, तब यह है, तब यह है रेखा एक्स के समांतर होगी, मतलब स्वयं के समांतर होगी, ऐसे समझो स्वयं के समांतर होगी। तो यहां पर आपको क्या लिखना है, x is related to x, मतलब x is related to x लिखना है। मतलब कुल मिला के बात यह हो गई कि रेखा जो x है वो स्वयं के समांतर है। क्या लिखना है, अतः रेखा x स्वयं के समांतर है, स्वयं के समांतर है। तब, तब निश्चित रूप से आप कह सकते हो, क्या कह सकते हो कि जो संबंध आर है तब आर जो है वो स्वतुल्य होगा, स्वतुल्य होगा। इतनी बात समझ में आई। इसके बाद दूसरी पॉइंट, दूसरा हमें क्या सिद्ध करना होता है, हमें सिद्ध ये करना होता है दूसरा पॉइंट कि ये जो रेखा है, अब हम यहां पर दो रेखाएं मान लेते हैं, सममिति सिद्ध करना है। क्या करना है, सममिति। तो हम ये मान लेते हैं, देखो यहां लिख दें सममिति। अगर हम यहां पर दो रेखाएं मान लें, एक रेखा मान लें एक्स और एक रेखा मान लें वाई, एक्स और वाई, ये कहां से हमने लिया है, एक्स और वाई हमने लिया है ए से, ठीक है, एक्स और वाई ए से लिया है। तो हम कह सकते हैं कि एक्स कोमा वाई होगा वो कहां से होगा, एक्स कोमा वाई बिलोंग करेगा आर से। मतलब सीधा बात ये हो गई कि हमें ये दिखाना है, देखो ध्यान दें कि रेखा कोई एक्स है, अगर एक्स रेखा वाई के समांतर है तो हम वाई रेखा एक्स के समांतर कह सकते हैं, इसमें तो कोई डाउट वाली बात नहीं। एक रेखा अगर ये एक्स है और एक रेखा ये वाई है, अगर ये रेखा एक्स इस वाई रेखा के समांतर है तो वाई वाली रेखा एक्स के समांतर होगी, पक्की बात है। हमने बताया उल्टा पुल्टा एक समान, मतलब एक्स का वाई से जो रिलेशन है वही वाई का एक्स से रिलेशन है। तो इसका मतलब ये हो गया कि x comma y belong to R. तो इसको यहां रफ कर लें और यहां लिख दें कि अगर x comma y belong to R तो यहां लिख देते हैं y y comma x, y comma x belong to R, मतलब एक्स से जो y का संबंध है वही y से x से संबंध है, मतलब x y के समांतर है और y x के समांतर है। तो अतः हम क्या कह सकते हैं, अतः संबंध, अतः संबंध आर कैसा संबंध है, सममिति संबंध है, सममिति संबंध है, संबंध है। ठीक, इसके बाद तीसरी पॉइंट क्या होती है, तीसरा पॉइंट हमारा तीसरा पॉइंट होता है नंबर तीन, इसको कहते हैं संक्रामक। संक्रामक, तो संक्रामक संबंध कैसे हम स्थापित करते हैं, संक्रामक संबंध के लिए कैसे चेक करते हैं, संक्रामक संबंध के लिए अब हम रेखाएं तीन मान लेते हैं। एक समतल में बहुत ढेर सारी रेखाएं हैं, सवाल में दिया गया है, देखो ए बराबर क्या है, समतल में स्थित बहुत रेखाएं, उनमें हमने मान लिया कि एक रेखा कोई ए है, एक रेखा कोई बी है, सॉरी एक रेखा एक्स है, एक रेखा वाई और मान लेते हैं तीसरी रेखा कोई जेड है। ये हमने कहां से निकाली, ये हमने निकाली है ए से। ठीक है, तो यहां पर देखिए ध्यान दें, अगर हम इस प्रकार इसको कहें कि x comma y, x comma y belong to R, मतलब एक्स वाई के समांतर है। अगर ऐसे कहें y comma z belong to R, मतलब इसका क्या हो गया, इसका मतलब हो गया वाई जेड के समांतर है। तो निश्चित रूप से ऐसा कह सकते हैं कि जो जेड है वो जो एक्स है वो काय के समांतर होगा, x x comma z belong to R, मतलब एक्स और जेड जो होगा वो आपस में क्या होगा, समांतर। आप थोड़ा ऐसे समझ लें, एक रेखा एक्स हो गई, ये वाई हो गई, ये जेड हो गई, ये इसको एक्स लिख दें, इसको वाई लिख दें, इसको जेड लिख दें। तो यहां पर देखो एक्स रेखा वाई के समांतर है, वाई रेखा जेड के समांतर है, तो जेड वाली रेखा एक्स के समांतर होगी, पक्की बात है ना। तो यहां से इसी प्रकार हमने लिखा है, देखो एक्स वाई के समांतर मतलब x comma y related to R, इसी प्रकार <clears throat> y comma z related to R, मतलब वाई और जेड जो है उसका संबंध कहां से है, वाई और जेड आपस में समांतर है। और इसी प्रकार जब एक्स वाई के समांतर है वो हमने संबंध आर लिखा है एक, इसी प्रकार वाई जेड आर का एक संबंध है, मतलब वाई और जेड आपस में समांतर है। और इसी प्रकार अगर ये एक्स और जेड भी आपस में हम क्या कह सकते हैं, एक्स और जेड भी आपस में क्या होगा, समांतर होगा, मतलब वही संबंध होगा जो इनका एक्स का वाई से संबंध है वही वाई का जेड से संबंध है, वही एक्स का जेड से संबंध है। तो यहां पर हम कह सकते हैं अतः क्या लिख दें यहां, अतः आर जो है वो क्या है, आर जो है वो संक्रामक है, संक्रामक है। तो जब आर संक्रामक है इसका मतलब क्या हो गया, तीनों देखो यहां पर लागू हो गई बात। जो हमारा संबंध आर है वो क्या है, स्वतुल्य है, और संबंध आर क्या है, सममिति भी है, संबंध आर क्या है, संक्रामक भी है। तो इसका मतलब, इसका मतलब संबंध आर तुल्यता संबंध स्थापित करता है। ठीक है, अतः आपको फाइनल यहां क्या लिख देना है, अतः संबंध आर तुल्यता संबंध है, तुल्यता संबंध है। ठीक है, इतना आंसर में लिख देना। बोलो भाई, किसी को कोई डाउट? ठीक है, तो मेरे ख्याल से आज के लिए फिलहाल हम इतना ही रखेंगे। देखिए अभी हम आपको आगे वाले वीडियो में जो आपका फलन आएगा उससे रिलेटेड सारे प्रश्न करवाएंगे, जो भी इंपॉर्टेंट होंगे सारे प्रश्न करवाएंगे, और कुछ इससे भी अगर छूटे प्रश्न और एक आध दो चार प्रश्न हमें मिल जाएंगे, ऐसे कुछ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे उनको हम उसी में एडजस्ट कर देंगे। बिल्कुल एकदम बढ़िया तरीका से, इतना बढ़िया आपको हलवा मिलेगा कि अगर आपने पी लिया भैया हमने बताया सेहत बन जाएगी, पक्का बन जाएगी। कतई परेशान ना हो, बढ़िया तरीका से मेहनत करके अच्छा सा पढ़ लें, अच्छा सा समझ लें, बस थोड़ा थोड़ा सा टाइम रह गया, अब तो बहुत ज़्यादा समय भी नहीं है। अब आपके लिए बिल्कुल एकदम एक एक घड़ी परीक्षा की घड़ी ही है, ऐसे समझें आप। ठीक है, तो बहुत मेहनत से पढ़िए, बहुत तसल्ली से पढ़िए, घबराइए नहीं। अगर आप अपने पेशेंस अपना खो दिया तो ये मानो कि आपकी बात बिगड़ जाएगी भाई। पेशेंस नहीं खोइए, हिम्मत से काम करिए, डट के काम करिए, मुकाबला करिए। किसी भी आप किसी भी फाइट में जाने से पहले यदि आप डर जाओगे तो आपकी निश्चित रूप से उसमें पराजय निश्चित है। इसलिए आपको डरना नहीं है, एकदम मेहनत करके आगे की ओर बढ़ना है। आप लगे रहिए, हमने बताया कि भैया हम आपके साथ हैं, जितना ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा हो सकेगा हम आपके लिए करेंगे। बस केवल आपको इतना ही करना है कि जो हम पढ़ा रहे हैं वो आप पढ़ते रहिए, ज़्यादा फालतू ना पढ़ें कोई बात नहीं, लेकिन इनको आप जरूर पढ़ते रहिए, नोट बढ़िया सा बनाते रहिए। और परीक्षा के समय एक दिन में आपका सारा घूम जाएगा, क्योंकि हम ज़्यादा आपको पूरा एक्सरसाइज तो करवा नहीं रहे। परीक्षा के दिन आपको अगर दो दिन का भी गैप मिलता है तो उस समय आप पूरा एक दिन में ही सारा सारा कवर कर लेंगे। तो बढ़िया से नोट्स बनाते जाइए, बढ़िया से एकदम कंप्लीट करते जाइए। और ये आज आपका जो पहला लेक्चर है उसको आपका ये, आपके लिए क्या रिस्पॉन्स मिला है वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमें आ, इसी तरीके का वीडियो चाहिए या कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट चाहिए, तो वो भी आप बता सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए फिलहाल इतना ही। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक ज़रूर कर दें, शेयर कर दें, और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको ही सबसे पहले मिले। Thank you for watching.